कि नमश्कार आदाब सच्रिया काल भायों बर्यों देवी सजनों क्या मेरी आवाज आप लोगों तका रहे हैं जल्दी से बता देना मैं आज आज नहीं लगाओगे तो कब लगाओगे कल परसुन नर्सो तरसो अरे आज ही है मत तरसाओ लगाओ लाइक लगाओ आग मेरे पास यूटूब पे एक नहीं दो नहीं एक से बढ़कर एक महारती बैटे मेरे पास अधर भाई क्या हाल है और मुझे लगता है आज आपने वादा किया था कि आप प्याओ गया याद आ रहे है मेरे पास है और कुषल खुशल भाई कैसे यो कैसा लाग अचा था अचा था अचछा था याज यह है कैसे कैसे हो बहुत स्वागत आप सभी लोगों का जितने लोगों के नाम मैं देख पा रहा हूं उन सभी का यहाँ पर सभागत है और वीडियो का मेरे के एक यार बता देना यार की सब क्लियर है क्या तब तक मैं जर आपने प्यारे प्यारे जवर्दस्ट ऑसम माइंड ब्लोईंग और आग लगा देने वाले पेड स्टुडेंट से बात करके आता हूं भाई सहाब हजार स्टुडेंट्स हमें जॉइन कर चुक है डाट इस रियली अन बिलीविबल अब आई डून नो की लाइव कितरे आ रहे है और रेकॉर्डेट कितरे देख रहे है अफकोर्स हमें पता है कि लाइव बहुत कम बच्चे आ रहे है बट यार होता कहना मुझे लगता है कॉल थोड़ा सब्सक्राइब करो यार थोड़ा बताओ मुझे कौन कौन है कौन नहीं आज अवंधी परोरा से बात करने वाला हुए हेलो अवंधीप हेलो अतर्व और अचा दो अथर्व है क्या हमाने पास ओ भाई साहब और नई नई ने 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 ये शाणा बच्चा इधर भी बैँ निया सुमेथ अंजली शूती कार्तिक और आया भाई आया बहुत अच्छा लग आपको देखे चलो नबर नया नाम नाम आज इससे जरूर बात करेंगे सोनु कुमार नया नाम जरूर बात करेंगे सद्ध्यम रिदेश भाई तिम लोग यह कर और रहे वाई उदर हर ज वहाँ बहुत स्फवागत है कौन कम नहीं पेड वाले में कौन कौन आया यह आज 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 से बीबात करेंगे अनुश्कर आप भी नहीं आप का भी नाम नहीं है मैं आज से बात करूंगा और रहें विटा तुम डेवन से स्पूट कर रहे हो तुम नहीं तुम अपने सब्सक्राइब चलिए पढ़ाई कर ले चालू करते पढ़ाई सुमन मैडम कैसे हो वेरी गुड सलोनी आप से भी बात करेंगे आज बहुत सारे बच्चे से बात करने नहीं बच्चे मैं आप सब की मदुरावाद सुनना चाहता हूं और बहुत लंबा क्लास है सभी स्टूडेंट से हम लोग बात करते करते चलेंगे तो भाई आज शुरू कर देते हैं हमारा क्लास रिवेश्यों अफ बें रिवेश्यों ऑफ निम स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको कल एक हुम्वक दिया था कितने लोगों ने किया प्लोग को कल टेस्ट है वालो है न तुम लोको स्कुल टेस्ट पेपर मैं अपने टेलीग्राइम चैनल पर है और उसके बाद इसका आ यहां live class के अंदर करने वाले तो I hope कि आप लोग prepared हो आज ही का दीन है पढ़ लेना पुरी इमानदारी से पुरी शिद्दत से पुरी मेनद से और आप अटेंड कर लेना ठीक है चलो तो वही मेंवर एंडम कल हम लोगों ने किया था start आप मेंबर आइटम के अंदर बहुत सारे clause है नेम clause, address clause, object clause, liability clause, capital clause, association clause और अगर OPC है तो वहापर nomination clause भी आ जाता है नेम clause के अंदर मैंने आपको बताया था कि आप अगर company है तो आपके अपने नाम के आगे private limited, public limited, one person company, limited, government company है तो limited यह आपको लगाना पड़ता है अगर आप IFSE companies हो तो IFSE public limited, IFSE private limited as the case में भी यह भी आपको बताना पड़ता है IFSE companies के बारे मैंने details आपको बता रहा है section 8 companies को private limited, public limited यह सारे लफडे कुछ है नहीं उनको जैसी section 8 का license मिलता है उनको अपने नाम से private limited, limited हटा देना होता है जहां से मुझे scholarship मिली थी, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि आप लोग को process क्या करना है reserve unique name का form fill up करना है, एक unique name अपने लिए reserve करना है और उसके बाद आप within 15 days आप वो form resubmit भी कर सकते हो अगर उसमें कोई defect हो जाता है वो identical नहीं होना चाहिए या resemble too much नहीं होना चाहिए किसी existing company से ठीक है वो चाहे इस act के अंदर बनी हो चाहे previous act के अंदर बनी हो ठीक है के तरफ से आप companies बना रहे हो प्लस आपके नाम में board, commission, authority, undertaking, national, point number, e में जितने भी words दिख रहे है यह सारे words आप नहीं यूज़ कर सकते हैं without express permission from the respective authority अच्छा, अब मैंने कल कुछ cases बताये थे, जैसे green technology and greens technology, तो यह greens technology हम allow नहीं करेंगे तो सिफ अगर आप बोलते हो प्लूरल और singular में change कर रहे हो तो allow नहीं होगा letters के बिच में space डाल दिया, dot डाल दिया, allow नहीं, tense चेंज कर दिया, allow नहीं, spelling change कर दिया, allow नहीं है phonetic spelling रख लिए, allow नहीं है, अगर आप translation या transliteration कर रहे हो वो भी allow नहीं है तो इसके अलाव मैंने बोला कि आप अगर नेम या प्लेज आड कर रहे हो एक्जिस्टिंग नेम को तो भी अलाउड नहीं होगा आप उसमें क्या कर रहे हो इक चीस चलेगा अगर आपका और नाम से पड़ने बना सकता है क्योंकि आपने खुद अपने आपको एक सीटी के नाम से रोक दिया था इडिशन, डिलिशन, मोडिफिकेशन ऑफ नुमेरल्स भी अलाउड नहीं है और भी बहुत सारे केसे मैंने आपको ऑनलाइन पढ़ने बोले थे मुझे उमीद है कि आपने ये पड़े हो नहीं पड़े हो तो प्लीज आज जाकर पढ़ ले ना मैंने आपको ये भी बताया अब आप Self-Independent, Reliant और Capable होने चाहिए है ना तो अब आपको किसी आदर जोशी की जरूत नहीं पढ़नी चाहिए ये बताने के लिए कि कौन सी चीज कहां से डाउनलोड करनी है तो मैं फिर से आपको कहूंगा पूरी जान लगाओ, पूरा मन लगाओ, थोड़ा practical aspect भी समझ और फिर देखो ये subject कितना interesting बन जाता है, आज हम बात करेंगे reservation of name के बारे में subsection 5, चलिए शुरू करते है, upon receipt of an application to the registrar, जो आपने run form में डाला, and on the basis of the informations and documents furnished along with the application, reserve the name for a period of 20 days from the date of approval or such other period, कहा गया है कि अगर आपका application सही रहा, सब कुछ सही हो रहा है, तो हम आपके लिए वो नाम 20 days के लिए preserve घगे रख देंगे, ठीक है, अब एक और चीज़ सुन लो, provided that, ये कौन सा case है, अगर आप नया company open करने जा रहे हो, तो, provided that, in case of an application for reservation of name, or for a change of its name by an existing company, अगर कोई existing company है, वो अपने लिए एक और नाम reserve करवा रही है, या वो अपना नाम change करवाना चारी है, as the case may be, और उसके लिए वो एक नया नाम reserve कर रहे है, then registrar में reserve the name for a period of 60 days from the date of approval, तो new company, आप यहाँ पर लिख देना, new company, 20 days के लिए reserve करके रखेंगे, but अगर existing company है, existing company है, उनको change करना है तो 60 days, अब इसका rational क्या है, सर existing companies को जब नाम change करना होता है, उनको जादा legal obligations follow करने होता है, because वो already किसी एक नाम से अपना business कर रहे है, तो उन्होंने सारे अपने contracts old नाम से कियोंगे, उनके employees को जो offer letter गया, old नाम से होगा, उनके letter head, visiting card, office के उपर के board से त जल रहा है, अब वो उस नाम को change करके नए नाम के लिए आ रहे है, and definite सी बात है कि इस पूरे process में वक्त जादा लगेगा, procedures जादा involved होगी, और चीज़े थोड़ी strict होगी, and therefore, it is possible that 20 days में शायद वो इसकुछ ना कर पाए, and therefore, in case of existing companies जो अपना नाम change करवाना चाते है, हम उ नए company के लिए 20 days is enough, why is it enough, because उनको कोई और ऐसे अलग से compliance नहीं करने, सिर्फ section 3 के जो हमने compliance बोले, बस आपको उतने करने, therefore, उनके लिए 20 days और इनके लिए 60 days याद रहेगा, अगर आप इसका logic ध्यान में रखते हो, तो आपको याद रहना चाहिए, है ना, समझ मैं अथर् चल, क्या COVID private limited, ए भगवान ए देखो, कार्तिक को देखो, आया तो आया, क्लास में मस्ती करने आया, बहुत अच्छे विटा, वाइल अलॉटिंग नेम, the registrar of the companies should exercise due care to ensure that the names are not in contravention of the provisions of emblems and names prevention of improper use act 1950, it is necessary that registrars are fully familiar with the provisions of the said act, सर, हम लोगों ने, यह जो rule है यह आपके मेरे लिए नहीं है, यह central government के लिए बना हुआ है, यह आरोसी के लिए बना हुआ है, आरोसी को कहा जा रहा है, कि भगया ध्यान से रखो, जब आप किसी के लिए भी कोई नाम register करने जाओ, या reserve करने जाओ, एक चीज ध्यान रखना कि emblems and names, prevention of improper use act 1950 को आप follow करें, ठीक है, ऐसा ना हो कि हमारे जो emblems है, या जो important words, for example, तिरंगा, यह ऐसे चीज़ दे use होकर कोई company ना बन जा, ठीक है, उसका ध्यान रखेंगे, an application for extension of reservation of name under rule 9A of the company's incorporation rules can be made before expiry of the 20 days for another 20 days, that is a total period of 40 days with a fees of Rs. 1000 which may be further extended by another 20 days, यहने कि total 60 days हो जाएंगे with a fees of Rs. 2000, या आप उसको another 40 days के लिए, यहने कि total 60 days के लिए एक साथ भी आप extend करा सकते हो with a fees of Rs. 3000, सर बड़ा simple है, देखो, हम आपको तकलीफ देने के लिए नहीं आए, आपके लिए हमने free of cost 20 days के लिए, free of cost लेकर हमने 20 days के लिए reserve रखा, अब आप नए company हो, अगर कोई problem आ गई, कोई documental problem आ गई, कोई भी technical issue आ गया, और आपको लगता है 20 दिन में ये नाम, आप register नहीं कर पाएंगे, तो मैं आपको मना नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको और 20 दिन के लिए, आपसे 1000 का fees दो, 1000 का fine दो, extension दो, मैं 20 दिन के लिए और extend कर दो, फिर से अगर आप extend करवाना चाहता है, मैं फिर से 20 दिन के लिए extend करवा दूँगा, आप मुझे 2000 का fees देदाना है, यानि कि total 60 days तक मैं आपके लिए extension करके रख सकता हूँ, पीज लेगते रहूँगा, अगर आप चाहो, direct 40 days के extension में मांग सकते हो, 3000 रुपे fees देना है, देखो fees तो मेरे को उतना ही मिलना है, आप piece मिल करके 20-20 दिन बढ़ाओ, तो भी आपको 3000 रुपे देना है, पहले 1000 फिर 2000, आप एक साथ 40 दिन बढ़ा लो, तो भी आपको 3000 देना है, एक साथ, तो choice आपका है कि 20 days का extension चाहिए, या आपको total 40 days का extension एक साथ चाहिए, choice आपकी है, मैं suggest करता हूँ, अगर आप पैसा बचाना चाहते हो, तो पहले 20 दिन का extension लो, हो सकता है उसके बीच में आपका काम हो जाए, और नहीं हो रहा है अगर, फिर से और 20 दिन का extension लो, 2000 रुपे पे कर दो, total आपके 3000 रुपे ही जाएंगे, वट एक possibility बन जाती है, पैसे बच जाने के, है न, यह सब कुछ क्यों है, आपके मदद के लिए ही है, और एक important बात, cancellation of reserve name, यहाँ आप थोड़ा ध्यान देना, अब matter serious हो जाएगा, whereafter reservation of the name, it is found that name was applied by punishing wrong or incorrect information, दोगा, दोगा दिया है तुमने, मज़ा किरो, बट अगर आपने कोई wrong या incorrect information देकर अगर नाम reserve करवाया है, गलत information देकर, तो भाईया, अब हम आपको छोड़ेंगे, न, अब दो चीज़े हो सकती है, क्या, ये गलत नाम लेकर company की जो incorporation है, वो हो गया, और दूसरा, incorporation से पहले ही हमने पकड़ लिया, क्या आप गलत काम कर रहे हूँ, अब इसमें आया क्या, हाँ, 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 so, if the company has not been incorporated, जरा highlight करना, the reserved name shall be cancelled, and the person who has made the application, shall be liable to a penalty which may extend to 1 lakh rupees, अभी देखो, मैंने आप पर fine लगाया है, लेकिन ये fine भी मुझे कम लगता है, और ये fine मैंने कम इसलिए लगाया है, ध्यान से सुनना, बेटा, क्यूंकि अभी आप बज गयो company incorporate नहीं हुए, वरना एक अलगी level के लफड़े हो जाते हैं, हम आगे पढ़ने वाले, समझ में आ रहा है, and therefore, अभी आप बहुत सस्ते में बज गया हूँ, अभी आपको एक लाक रुपे का fine लग रहा है, ठीक है, चल, अगर company बन गई है, अब matter हो गया, खतम, अगर company बन चुकी है, then company को ROOBH दिया जाएगा, ROOBH, reasonable opportunity of being heard दिया जाएगा, और उसके बाद, either direct the company to change its name, within a period of 3 months after passing ordinary resolution, take action for striking of the name of the company from the register of companies, and make a petition for winding up of the company, ये तीन possibilities हो सकते हैं, एक मैं आपको बोलूँगा, इमान दारी से अगले 3 मेने के अंदर अपने नाम बदल लू, दूसरा मैं सीधा आपका नाम register of company से काट दूँगा, यानि you will not be a company for me anymore, एन तीसरा मैं आपका winding up का process शुरू कर दूँगा, आप जाहिए अपने घर, मैं जाओंगा अपने घर, चाहिए नहीं मिर को लखड़े भाई, तुम गलत information देके company बना रहो, नीच इंसान, Mr. Anil Desai, has applied for reservation of company name, with a prefix, सावरिया, सावरिया, टाविल वाला सावरिया, रहे हाँ, वो वो टाविल वाला, अब इस बात पर भरुसा करके, हम ने उसको सावरिया नाम इस्तमाल करने का मौका दे दिया, बाद में पता चला, कि जो सावरिया, ये जो word है, इसका कोई registration नहीं है Mr. Anil Desai के नाम पर, यहने आपने हमको जूट बोल कर ये नाम अपने लिए रखवाया, ठीक है, अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, इट वाज है दाट फार्म कंपनी वास प्रेटेट, अब भी इनकरेक्ट डॉक्यमेंटर इन्फोर्मेशन दे कर, ऐसे में, रजिस्टरर विल टेक आक्शन असपर दे प्रोविजिंस अफ़ गिविंग कंपनी रिजनेबल अपॉर्चन यह विंग हार्ड, नमबर थ्री, यह कंपनी का वाइनिंग अप शुरू कर दिया जाएगा, यह तीनों पावर्स आरोसी के पास है, ध्यान रखना है यह चीज, समझ में आ रहा है, पका, तो भाई, भूलोगे नहीं न, तो यह कब कैंसल होता है, सुनो, जब हमें पता चलता है कि आपने हमें गलत इंफोर्मेशन देकर, आपने अपनी कंपनी बनवाई है, कंपनी बनी नहीं होगी तो आपसे फाइन भर के बग जाओगे, लेकिन अगर कंपनी बनगे यह तो तीन रास्ते है, नमबर वन, तीन म मैं आपको एक चार्ट बना कर दिखाता हूँ, जस्ट इन केस कि आपको पता चले कि कैसे यह चार्ट बनेंगे, है न, ठीक, तो अब देखो, यहाँ पर आप उपर लिखेंगे, आ, कैंसल आफ, कैंसलेशन आफ, कैंसलेशन आफ, रिजर्व्ड नेम, सर आप ऐसे क्यू लि सो यहाँ पर क्या होगा एक काम कर दो, कर देट विखर बेट वेट वेट मूशल्वी न वेट में अच मा ह halten हो, चोरी चोरी मेरे दिल में समाते हो, यह तो बताओ के तुम मेरे कौन हो, स्टूडेंट्स , पहलतं है तो और फ 친ी आठा चोटा हो जो आग हाँ यह देखो हमारे घर पे चिला पुकार तो मतलब ऐसा चल रहा है लाइफ में मैं आपको बता है ना कुछ गेस्ट आई हुए यह देखो गेस्ट आई हुए और किया ना माडम चिला रही है बेर है मैसे सो सॉरी फॉर दाट है ना प्लीज माफ कर देना विटा मुझे तो कैंसल अब रिजर्शन आफ नेम दो केस में होगा यार सॉरी सॉरी माइब यार माइब यार में को भी कोई ऐसा चिला है नहीं तो मेरा भी दिमाग चलना बंद हो जाता है हां यहां पे इव कि रॉंग पर्टिकुलर्स कि रॉंग और इनकरेक्ट पर्टिकुलर्स गीवन अगर रॉंग और इनकरेक्ट पर्टिकुलर्स आप दोगे तो भाई आम आपका नाम जो रिजर्व करके रखावा है कैंसल कर देंगे अब इसमें पहला केस है कंपनी कि नॉट येट इनकॉर्पॉरेटेड लिख लेना विटा हर जगा आपको ऐसे चार्ट बनाने है कंपनी इनकॉर्पॉरेटेड अगर अभी तरक कंपनी बनी नहीं है तो आपको क्या मिलेगा सिर्फ सजा मिलेगी ठीक है तो हमने जो नाम आपके लिए रिजर्व कर रहा है वह हम कैंसल कर देंगे नेम रिजर्वेट विल बी कैंसल्ड देंग एपलिकंट विल रिफाइंड अब आप अगर वो टेक्स धान से टेक्स देको क्या लिखा वहां पर बोलतें लाइब विल बिलाइब टो पने पनेलटी बिच में एक्सेंड टू वन लाग रुपीज तो फई ने मैं एक सीमम वन लाग रुपीज लिखो अब बच्छे क्या करते हैं पता या गल्ती बच्छेया आप फेंग लिख देते हैं विच इस एक राग की फाइन बोलाए विच में extend to 1 lakh रुपीज इने maximum एक लाग तक की fine यहाँ पर हो सकती है, हो सकता है ROC आपको 10,000 का fine लगाए 20,000 का fine लगाए यह चोटी-चोटी मगर मोटी बात है याद रख लेना भीटा, अगर company incorporate हो गई है, तो यहाँ पर 3 तरह की चीज़े आपके लिए होगी चेंज नेम विदिन थ्री मन्स ट्राइक ओफ नेम प्रॉम रजिस्टर ओफ कमपनी अब यहाँ बच्चे रजिस्टर लिख देंगे उनका में कुछ नहीं कर सकता, जो नीन मेहना जागो ग्रहाब जागो अभी नहीं जागोगे तो कब जागोगे and apply for apply नहीं बोलूँगा initiate winding up बोलूँगा apply थोड़े ना करेंगे initiate winding up दोस्तो मुझे कल एक बच्चे का याद आ रहा है एक बच्चा मुझे पुचता सर notes कैसे बनाए भाई मैं क्या कह रहा हूँ तो ऐसे chart बनाना यार तु तिरे को क्यो notes बनाने तु मिरे को बता तेरे को क्यो notes बनाने क्या तेरे fantasies पूरे हो रहा है notes बना कर तु नोट्स बनाएगा अगर अपने लिए बना रहा है बिल्कुल बनाओ तुमको question answers लिखने वही तुम्हारा सब कुछ है ना भाई लेकिन अगर तुमको कुछ बना नहीं है charts बनाओ भाई ये charts तुमको concept paras पढ़ने का मलब बोलेगे ना कि तुमको बोलेगे para पढ़ने की जरुरत नहीं है बस ये chart पढ़ने बात खतम और जो जो चीजे से याद रहते ना भाई तुम trust me तुम charts बनाना शुरू करो हर एक paragraph का chart बनेगा आपका हर एक paragraph का chart बन सकता है और वो charts आपको ये पूरा का पूरा subject आपके लिए मक्खन बना देगे कोई concept ऐसी नहीं रहेगी जो आप एक दिन के अंदर रिवाइज नहीं कर पाऊगे concept easily revisible हो जाएगी तो यही है चीज यही मैं आपसे कह रहा हूँ बाकिया आपकी मर्जी आप मेरे से जाधा जानते है situation clause section 4 subsection 1 clause b situation clause पे हम लोग आ रहे हैं मेरे class के बच्चे स्काएं आप ऐसे चार्ट बनाओ ना प्लीज हर चैप्टर के लिए बिल्कुल पूझा वर्ण चार्ट में बनाते आओंगा जहां जहां मुझे लगता है बनाना ज़रूरी है important concept में बनाओंगा इसके लावा मैं आपको अल्रड़ी पता है कि हम चार्ट बुक पर भी काम मैंने शुरू कर दिया है थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन पूरा चार्ट बुक आ जाएगा बट मैं आपको फिर भी कहता हूं देखो मुझे तो पैसा मिलने वाल है लेकिन मैं यहां पर पैसे के लिए नहीं आयो मुझे आपको अच्छा कंटेंट देना है मैं उसके लिए यहां पर आया हूं मैं जो चार्ट बनवा रहा हूं यह आप ही के लिए है ताकि आपको किसी और बुक की जरूरत ना पड़े और आप अमीजिंग तरह से मार्क्स लेकर आ सको फिर भी अगर आप आलस करोगे तो अपके पास चार्ट बुक करीदने के लाव कोई option नहीं रहा है प्लीज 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 खुद के बनेवे चार्ट आप बना कर तो देखो क्या मखन चार्ट बनेग और क्या मज़ा आएगा आप तुन में से पढ़ने है एक बार जरूर देख लेना बिल्कुल बिल्कुल म इस बात यहां रहे हैं तो आप हमें यह बता दो कौन से स्टेट में कौन से स्टेट में आपका रिजिस्टर्ड ऑफिस बनने वाला है बस यह बता रहा है यार स्रेट तो पता रही गितव थैंग तो अगर आपको स्रेट नहीं पता रही तो कईसा होगा मुना तुम कौन से अपने of the domicile of the company ये company कहां से belong करती है ये हमें इस clause से समझ में आता है for the purpose of determining the jurisdiction in context with compliance with ROC and RD हमारे देश में multiple RDs है हमने northern, north, eastern, western हमने देखा है southern देखाना अपने regions वो सारे regions है कुछ regions में 2 या 2 से ज़ादा ROCs है, बराबर हर region का अपना RD है उसके under ROCs है और ROCs के अंदर jurisdiction है हमें ये जानना है कि आप कौन से ROC के अंदर आते हो ताकि हमें पता चल जाए आप कौन से RD के अंदर आते हो और वो आपका compliance पूरा करवाए judicial aspects हमको पता चलेंगे अगर आपको कुछ दिक्कत आती है तो आप कहा जाते हो सरम तो उटके court चले जाते है tribunal के पास चले जाते है कौन से tribunal के पास जाओगे बताओ ना भारत के कौन से NCLT के पास जाओगे जिस NCLT के जुरिजदिक्शन में हम आते है बिटा companies act के अंदर अब special courts बन चुकी है तो मुझे बताओ ना कौन से special court में जाओगे सर उस special court में जाएंगे हमारा registered office जिस special court के जुरिजदिक्शन में आता है therefore knowing आपका location क्या है registered office का location क्या है is extremely important for us because आपके registered office के location से ही decide होगा आपका ROC कौन रहेगा आपका regional director कौन सा रहेगा आप कौन से NCLT के अंदर आते हो आप कौन से NCLAT के अंदर आते हो आप कौन से high court के अंदर आते हो supreme court मत बोलना क्योंकि हम सब एक ही supreme court के अंदर आते है there is only one supreme apex body in the judiciary system तो हम सब supreme court of India के अंदर आते है but high courts तो अलग-अलग हो सकती है है ना yes placed at which the company's statutory books must normally be kept अगर public company है तो general meeting में आपको बताना पड़ता है कि आपका registered office कहा है कौन से city में situated है यह address acts as an address to which notices and other communications can be sent अगर आप से किसी को गुफतगू करनी है यहने बाते करनी है तो उन्हें वो बताओ ना किदर बेजे वो कौन सा address पे बेजे भाई details बताओ ना यह कहां पता चलेगा आपके registered office की jurisdictions a company shall याद रखना, highlight कर देना within 30 days of its incorporation and at all times thereafter have a registered office capable of receiving and acknowledging all the communication and notices as may be addressed to it यहां से की take away अगर आप sticky notes वाला कोई point मुझे बोलोगे तो वो यह है कि within 30 days of incorporation लिको within 30 days of incorporation आपका registered office finalize हो जाना चाहिए आपका registered office finalize हो जाना चाहिए समझ में आया के देखो जाना चाहिए चंसे जो टो टेको इस अपना रिजिस्टर्ट उफ़िस इंटिमेटेट टो आरोसी आरोसी अंटी को बता दो कि भाई हमारा रेजिस्टर ओफिस कौन से है सारे कम्मुनिकेशन आपको महीं पर बेजे ठीक है नाउ स्टार्ट्स तब वेरी इंपॉर्टेंट क्लॉस ठीक है सर एकागरता का रेजिस्टर कहां पर है सती बाई काँ से दुन्या में हो है हमारा में ओफिस इंदोर में है बटा अब्जेक्ट क्लॉस एंड दॉक्त्रीन ओफ अल्ट्रावाइस section 4 subsection 1 clause C requires the memorandum of a company shall state the object for which the company is proposed to be incorporated and any matter considered necessary in furtherance देराओ बताओ Reliance Industries Limited के कितने main object थे सर उनके 10 main object थे उनके 27 ancillary objects थे और कुछ 30 या 37 वो other objects थे याद है कि नहीं करली दिखाया है मैंने आपको कि येस तो आपका object clause मेरे इसाब से memorandum की जान है कि memorandum अगर किसी चीज़ के लिए सबसे अधा famous है तो वह है object clause के लिए कि सब अब्जेक्ट clause से क्या पता चलता है company के बारे लिए कि क्या पता चलता है object clause के बारे में कि सर की ये company करने क्या चाहती हो और रेना क्या चाहते हो ये company करना क्या चाहती है ये object clause से पता है ना कुछ specified ifsc public companies और specified ifsc private companies को उनके objects में financial service activities ही permitted है कि सर अगर आप ifsc company बना रहे हैं अगर आप international financial service centers में आये हो तो मैंने आपको एक list दिखाया था gift city के website पे याद है कि ये सारी activities आप कर सकते हो तो आपके object में वही activities होनी चाहिए ना सर अगर आप section 8 company तो आपके object में लिखा रहेगा कि आप कौन सा charity करने के लिए हो तो आपके अगर आप ifsc companies हो तो आपको अपने object में financial service activities ही रखनी पढ़ेगी जो आपको permitted है as per ifsc loss ठीक है आपको SCZ के rules और act को follow करना है और वही आपको operations रखने है वही objects रखने है जो आपको allowed तो अगर आप ifsc centers which are located in India जैसे gift city अगर आप वहां पे हो तो आपका जो भी services है उसका approval आपको RBI, CB और IRDA से लेना पढ़ेगी और यह common sense है मैं आप से कुछ अलग expect नहीं कर रहा हूँ आप जिस काम के लिए बने हो अब ऐसा देख होगा है एक बात बताओ international financial service center is a financial services to outsiders देने के लिए बना हुआ है अब यार उदर जा कि अगर मैं manufacturing of ice cream का काम चाल्यों कर दूँगा सही होगा क्या खुद सोचो whether it should even be allowed यार वो एक अलग चीज के लिए बना है यार कचरा वीव कर रहे हो हर जगा वो एक specific चीज के लिए मैं international financial service देने के लिए तो वो international financial services और activities ही आपके object में रह सकते हैं मैं आपको ice cream बनाने से मना नहीं कर रहा हूं तो बाहर जाके बनाना भाई gift city में बैटके क्यों बना रहा है gift city उसके लिए नहीं है इदी बात है a company cannot depart away to do anything beyond or outside its object stated in the memorandum and if any act is done beyond that such act will be ultra wires the company and it will be void this is called as doctrine of ultra wires वड़ा हम लोगों ने the same can't be ratified even with the ascent of whole of the body of the shareholders यहनी की unanimous resolution भी हो गया ना तो भी you can't ratify asbury railway carriage versus rich याद है asbury railway carriage उसके object clause में क्या लिका था general contractors mechanical engineers तो भाई financing of railway line करने लग गया Belgium में financing of railway line और फाइनांस का काम general contractors में नहीं आएगा भाई तुम तो कुछ भी कर दोगे file insurance करने लग जाओगे कर मोनिटरी services देने लग जाओगे परसो लोन देने लग जाओगे एक bank open कर लोगे आप तो कुछ भी आप damn बनाने लग जाओगे अरे भाया अगर general contractor का meaning दुनिया का सबसे बड़ा meaning ले लिया तो दुनिया का हर एक काम आपके एक interpretation of statute से और एक फेमा है तो बीच में जो है ना यह interpretation of statute इसमें concept आता है नौस्ती तरह सोइसिस मतलब एक अगर general word के आज एक specific words के बाद अगर को एक general word आता है तो उस general word का मतलब आप उस specific words से define करके उसको limit करेंगे and therefore financing a railway line in Belgium does not come under the purview of general contractors and therefore such contract was ultra wires the company अगर आप कोई भी transaction करते हो which is ultra wise the company that transaction is null and void ना आप उसको company के against में enforce कर सकते हो ना company उसको आपके against में enforce कर सकती है आप दोनों में से कोई भी एक दूसरे के against उसको enforce नहीं कर सकते है जो गलत है वो गलत है पूरे company अगर एक meeting में आके unanimous resolution भी pass कर दे ना sir तो भी वो ratify नहीं हो सकता ultra wires acts acts ultra wires to the authority of the director that can be ratified by the company बराबर अगर आप article के beyond जाकर कुछ करते हो एक बार का मैं उसको ratify कर सकता हूँ लेकिन अगर आप memorandum के beyond जाकर कुछ करोगे उसको भगवान भी सही नहीं कर सकता articles provide for regulations inside scope established by the MOA hence acts which are beyond articles can be ratified by the shareholders provided relevant provisions are not beyond memorandum to illustrate one of the directories authorized to issue a check of 1 lakh या 10,000 but he issued a check of 12,000 यह गलत है मैं मानता हूँ यह गलत है यह article के beyond है मगर इसे आप ratify कर सकते हो correct मैं आपको एक example देखे समझाओ यह सारी चीज़े मैं आपको जानता हूँ because मैं आपको foundation से देख रहा हूँ तो आप मेरा एक बात सुना ठीक है ध्यान से सुनना अब थोड़ा सा नजर अटी दुरगटना गटी हो जाएगा ठीक है say for example आप एक company हो ice spice limited आप बनाते हो ice cream सर समझी गया था नाम देख कर बच्पन से foundation से देख रहे है सर इसको अब आपने क्या किया आपके यहाँ पर directors को authorized है कि वो मदब machines purchase कर सकते है ठीक है लेकिन machines का value 100 lakh के उपर नहीं हो सकता यह एक करोड के उपर नहीं हो सकता यह max है पर directors machine purchase कर सकते है एक करोड के अंडर मैं situation number one बता रहा आपको क्या हुआ आपका एक director गया और उसने एक ice cream manufacturing machine purchase कर ली machine to manufacture ice cream ठीक है अब यह machine 90 लाग की हो सकती है यह एक करोड बीस लाग की हो सकती है ठीक है अब आप मुझे बता रहा अगर 90 लाग की machine वो purchase कर रहा है whether this transaction will be valid, void or what अगर वो 90 लाग की machine purchase कर रहा है क्या यह transaction valid होगा है या नहीं बता फटा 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 अथर्व, सर्विका, कार्थि adjust them generous बता, adjust them generous एक अलग है वो भी मैं आपको law पढ़ाऊँगा adjust them generous का मतलब होता है अगर कोई specific एक category के words आ रहे है और उसके बाद एक general word आ रहा है for example, etc. तो उस general word का मतलब उस special category के words से ही limited होने वाला है यह opposite other एक law है यह भी मैं आपको पढ़ाऊँगा don't get confused अभी वक्त है sir, this is 100% valid बहुत अच्छा बोला आपने यह 100% valid लिकिन अगर एक करोड बीस लाग का purchase कर लिया तो sir, this is ultra wires the articles क्या है यह? this is ultra wires the articles या ultra wires the directors and therefore this is void correct बराबर क्यूंकि sir, आपको सिफ एक करोड तक की purchasing power दे रखी थी आपने बीस लाग से वो purchasing power overstep कर दी लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दुनिया end हो गई अब ऐसे में law कहता है कि you can ratify this action law कहता है आप SR at GM पास करके इसको ratify कर सकते हो और अगर ratify हो रहा है ठीक है या आप alteration of AOA कर रहे हो कुछ भी हो सकता है alteration of AOA कर रहे हो ठीक है कुछ भी हो then this transaction will become fact ratify करना मतलब गलत काव हो है बट उसको ratify कर दिया या alteration of article का मतलब होता है मैंने क्या क्या article में जो एक करोड का limit लिखा था इसको बढ़ा कर एक करोड alter करके एक करोड के जगा एक करोड पचास लाग कर दिया तो एक करोड पचास लाग है और मैंने machine लिया एक करोड भीस लाग की तो ये बन गया valid contract तो मैं इसको valid कर सकता हूँ लेकिन अब मैं आपको situation number 2 बताता हूँ situation number 2 sir say for example आपके director ने एक shoe manufacturing machine purchase कर ली और machine का value है सिफ 20 lakh रुपीज अब बताओ क्या होगा sir एक करोड तक की तो हम machine ले सकते था ये तो 20 लाग की machine है ये contract भी valid होना चाहिए now the answer is no this contract is void sir why because आपका memorandum of association कहता है you are an ice cream manufacturing machine ice cream manufacturing company दे को यहाँ भी लिखा है क्यों बने थे आप ice cream बनाने के लिए और क्या machine purchase कर रहे आप shoes बनाने की अब है ice cream में जूते में डालके ice cream खिलाएगा क्या तू होले this transaction is void this transaction is absolutely void and therefore ये transactions sir आप ratify भी नहीं कर सकते उपर वाला भी आ गया ना भाई अगर आप unanimous resolution at general meeting भी पास कर दिया ना तो भी this transaction can't be ratified आप इस गलत को सही नहीं कर सकते इसे कहते है ultra wires the memorandum या ultra wires the company company के memorandum के खिलाफ अगर कुछ कर दिया company की against जाकर कुछ कर दिया अब ये act आप ratify नहीं कर सकते अगर मैं आपको समझाओ तो सर ये आपको article की power है और ये आपके memorandum की power है अगर आपको ये act यहां करते हो तो इसे हम कहेंगे intra wires the memorandum and company and intra wires the articles and directors सर ये company के limit के अंदर भी है और ये directors के limit के अंदर भी है यह नहीं सब के limit के अंदर है and therefore this transaction is valid लेकिन अगर आप कोई transaction यहां कर देते हो it is intra wires the intra wires the company ठीक है but it is ultra wires the articles यहां पर वाला case आए का जहां एक करोड़ बीस लाग का आपने ice cream machine purchase कर लिया ice cream machine purchase क्या वो सही है वो memorandum के हिसाब से है लेकिन एक करोड़ बीस लाग का क्यों purchase क्या आपको तो एक करोड़ का हाइस limit दिया था न तो आपने क्या क्या you have overstepped your limitations and therefore initially this transaction is void but sr at gm pass करके आप इसको ratify कर सकते हो या आप article का limit इसको बढ़ा सकते हो and you can make this valid यह यह transaction valid हो सकता है किया जा सकता है पक्का किया जाएगा क्या यह तो भाई company के उस पर depend करता है company के members पर लेकिन अगर आपने shoe manufacturing machine purchase कर ली it is ultra wires the company और भाईया यह अल्ट्रावायर्स है अगर company के अल्ट्रावायर्स आ गया तो of course article के अल्ट्रावायर्स भी आ जाएगा because articles जो बनता है वो company के memorandum के अंदर बनता है अगर आपकी activity memorandum के beyond चलेगी तो of course article के भी beyond चले गई है वो तो बोलने की ज़रूती नहीं है and therefore यह वाइड है and can not be ratified भगवान भी आ जाना यहां पर आप unanimous resolution at general meeting भी पास कर दिया ना तो भी it cannot be ratified यह एक बार का ठीक कर सकते हो एवे देखो ना clear दिख रहा ना मैं एवे की उपर चला गया ता वहां यहां में एवे उपर चला गया तो तो क्या होगे रइड वाले में तो मैंने उस परinta कर दिया एक वे उपर लेकर चलिए नहीं थी यह आपने ऊपिर प्रटिक्लर ट्र Kelक कर थे पर दिया तब मैं मोई की मेर्ड चला ता कसम है कसम से लिख लो फटापट लिख दूँँ अब बदलू कि मज़ा आ रहा है यह मज़ा हम सब को देना चाहते हैं जो लोगों ने यह क्लास लाइव मिस्ट कर दी और रिकॉर्डड देख रहे हैं वह यह आखरी क्लास है कल से यहाँ पर आपको क्लास नहीं मिलेगा कल से अगर आप क्लास देखना चाहते हो तो आपको आप पर आना पड़ेगा और यह 50% आफ का अल्मोस्ट लास्ट यह है ठीक है तो प्लीज अपने फ्यूचर को सीरेसल लेकर डिसाइड करो और जल्दी ने नहीं सर इस वर्थ नोटिंग यहाँ आपको सम्झाने दो नहीं सम्झाना जरूरी है भाई मजात नहीं है प्रोस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिव बड़ा कंसेप्ट है देखो एक कंपनी है चोटू मोटू लिमिटेड यह किड्स बनाते है ठीक है अब चोटू मोटू लिमिटेड के डारेक्टर ने यहां से देखना इन लोगों ने क्या कर दिया इन लोगों ने केमिकल मैनुफैक्टिरिंग मशीन पर्चेस कर ली जिसका कपडो और उसके बिजनस से कोई ही लेना देना अब आप केमिकल बना के बेचने वाले हो इसका लिटरली आपके existing बिजनस से कोई ही लेना देना नहीं ठीक है डारेक्टर्स ने ये ट्रांजैक्शन कर लिया और उसके बाद उनको रेलाइज हुआ क्या रे अपने तो MOA में लिखा है वी आर किड्स क्लोधिंग कमपणी और हमने केमिकल मैनिफेक्टरिंग का काम चालो कर दिया ये ट्रांजैक्शन हुआ दस जन्वरी को इन्होंने क्या किया 20 जन्वरी को 2023 इन्होंने अपना अबजेक्ट क्लॉज ओफ मेमराइंडम अमेंड कर दिया अल्टर कर दिया और उसके अंदर केमिकल मैनिफेक्टरिंग आड कर दिया और तो आप बताईए ये ट्रांजैक्शन अब वैलिड होगा या नहीं होगा मैं पोल में क्रियेट कर रहा हूं आप मुझे बताए वैलिड नॉट वैलिड मैं याद अटना मैं फिर से बता दू देर इस चेंज आप लोगों ने चेंज दिया है इंदा मेंवरेंड यूटुब वाले बच्चे भी आप मुझे बताएंगे यूटुब चैट्स में आपको देख रहा हूं आपके सामने बताओ हूं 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 एक अजनभी हसीना से यू मुलाका हो गई फिर क्या हुआ ये ना पुछो कुछ एस दी बात हो गई अतर्भाई केरेशव डिपेंड्ड्स अर्याव भाई किस पर डिपेंडड करेगा भाई अधर डिपेंड करवारे हो कोई डिपेंड नहीं है इधर इंडिपेंडेंड है अपन बाई एक बात बताओ मेरी बात सुनो यार एक जन्वरी को आप एक ट्रांजेक्शन कर चुके हो जिस वक्त मेमराइंडम में सर्फ और सिर्फ कपड़े बनाना अलाउड था आप लोगोने केमिकल मैनिफेक्टरिंग मेशिन ले लिए 20 जन्वरी को आपने अपना मेमराइंडम अल्टर किया मैं मानता हूं अगर आप 25 जन्वरी को अगर आप लोगोने chemical manufacturing के लिए कोई भी step लिया होता आपने raw metal purchase किया machine purchase की labors लगा है वो सब कुछ valid होता because now it is within the altered memorandum but when this transaction has happened this was not within memorandum and therefore this transaction will still be void but yes this further transactions will be valid why because the change in the memorandum is always a prospective change and not a retrospective change sir prospective change का मतलब यह होता है कि जिस दिन यह change आया है उस दिन के बाद से यह change applicable होगा retrospective change का मतलब यह होता है कि change भले आज आया है मगर पहले के transactions को भी सही करेगा याद रखना मेटा यह जनरल common sense है common law मैं आपको आज बता देता हूँ तो भी भी जीवन में आदर ना एनी law when it gets amended है बाइड डिफॉल्ट एवरी लॉओ एवरी अल्टरेशन एवरी अमेंडमेंट मेंड एवरी तिंग जिस दिन से वो लॉओ वो रूल वो अल्टरेशन आया उस दिन के बाद के सभी ट्रांसक्शंस पर वो एपलिगेबल होता है पुराने ट्रांसक्शंस पर नहीं अंचिल एन अनल्स इस एक्ष्प्रेश्श्च प्रॉइद इन दे लॉओ दैट दे जींग इस दिन में आया न इसके बाद यह रूल्स फॉल होगा समझ मैं पहले के ट्रांसक्शंस पर नहीं तो इस ट्रांसक्शंस विल स्टिल रिमें वाइड कुछ नया सीके ओ तो ठोको लाइक ठोको टाली और चैट में आग लगा दो येस आर्यन का बहुत सही कहना है आर्यन कर रहा है अगर ऐसे वैलिड होता है तो सभी लोग जो चाहे वो ट्रांसक्शंस करते और बाद में अब्जेक्ट ट्लॉस चेंज करते बैठते बिल्कुल सही और देर्फोर हमने इसको प्रोस्पेक्टिव चेंज रखा हुआ है रे त्यूटिव कि अप्लॉस प्रोस ट्रांसक्शंस यह रेक्ट्रोस प्रोस्पेक्टिव अप्लॉस एप्लीके बेर बाद पास्ट्रांस सर पास्ट कितने ट्रांजक्शन्स तो जब भी कोई law retrospective आता है उसके अंदर date लिखके आती ठीक है कि for example 15 तारिक को एक law आया 15 जन्वरी 2023 को एक law आया with retrospective effect from 5 September 2022 इसका मतलब 5 September के पहले अगर आपने वह activity किये डोंट वरी लेकिन 5 September के बाद से लेके 15 जन्वरी तक और 15 जन्वरी के बाद की भी transactions यहाँ पे ये transaction applicable होगा यह law applicable होगा पहले सर लौ आया 15 जन्वरी को और 5 September के transaction पे भी अपलाया होगा हाँ therefore usually जब तक बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो ऐसे retrospective changes हम नहीं लाते हैं even law भी नहीं लाते हैं कुछ cases में हम करते हैं जैसे आप लोगों को सभी लोगों को Vodafone का case याद होगा कितने लोगों याद है Vodafone का case हुआ था भारत में income tax में मुझे पूरी guarantee निशान सर आपको capital gain का transaction समझाएंगे एक बहुत बड़ा transaction हो रहा था जो हमारे tax laws के हिसाब से exempt था क्योंकि हमारे tax laws में एक loophole था जिस loophole को exploit करके Vodafone ने हजारों लाखों करोरों रुपे बचा लिये थे हमारे मुंबई के एक income tax officer को ये चीज़ आई ध्यान में उसने case किया case आने के बाद company case हारी company को बहुत amount फे करना पड़ा और हमारे lawmakers ने एक नया law बनाया with retrospective effect from that day जिस देख पर transaction हुआ तो बहुत कम ऐसा होता है और ये retrospective बनाने का reason क्या था कि इतने बड़े-बड़े companies अगर tax evasion करेंगे तो फिर आकी छोटो ये तो एक बहुत बड़ा इसे चालू हो जा रहा था तो बहुत amazing concept थी आप लोग निशान सरसे जरूर इस बारे में फूच सकते हैं company may do anything which is incidental to and consequential upon the object specified and such act will not be ultra-based incidental मतलब देखो भाई अगर आप समूसा बनाना चाहते हो तो तो तेल तो purchase करना पड़ेगा जहारा purchase करना पड़ेगा यह इंसिदेंटल है जब तक रहे गास न मोसे में आलू समूसा बना पाओगे कर विना आलू के तो समूसा बनाना है मतलब आलू खरिदना है यह इंसिलरी है उससे related है तो वो अल्ट्रावार्स नहीं हो ठीक है to illustrate for trade one has to rent or own a building, issue and invoice, make or receive payments so मुझे बोलने की जरुरत नहीं है कि मैं trader हो तो मुझे अपना office rent पे लेना पड़ेगा purchase करना पड़ेगा, go down purchase करना पड़ेगा, go down rent पे लेना पड़ेगा and all these activities are ancillary activities and we are allowed to do those activities but yes मैं अगर suddenly manufacturing का काम चालू कर दू और मेरे memorandum में लिका है I am a trader और मैं क्या कर रहो यहां बैठके manufacturing कर रहो this my friend is against the memorandum यह आप नहीं कर सकते है थोड़ा तो इसाब लगाऊ ना भाई, तुम हावलागिरी कर रहे हो essence of the doctrine of ultrawash, the doctrine of ultrawash is meant to protect shareholders and the creators of the company or anyone who deals with the company why is it protecting members मैं में अगर आज मैं Reliance Industries Limited में 100 रुपे डालता हूँ मुझे exactly पता है कि वो कौन से 10 प्लस 27 प्लस 37 अबजेक्ट्स है जो यह Reliance मेरा पैसा यूज़ करके कर सकती है और मुझे guarantee है कि उसके अलवा बाहर यह पैसा कहीं और नहीं जाएगा as a creator जब मैं आपको लोन देता हूँ मैं आपको उधारी में माल बेचता हूँ मुझे अशॉरिटी है कि नहीं मैंने इनका object clause पड़ा है यह allowed transaction है यह valid transaction है तब जाके मैंने आपको उधारी दी क्योंकि कल को आप मुझे पैसा देने से इंकार नहीं कर सकते फिर खेर गोज़े बासब उपस आपके के लिए यह तोगी सब मैं पड़ा चुका हूँ The doctrine of ultrawires was first enunciated by the house of Lords in a classic case. ashbury railway carriage and iron company limited verses Richie The memorandum of the company in the said case defined its object as follows the object for which the company is established are to make and sell or lend or hire railway plants to carry on the business of mechanical engineers and general contractors मैंने का ना उनके इसमें आ गया था general contractors अब ये general contractors का unlimited meaning नहीं रखना है इसका meaning नौसी तरे स्वेसित का इस्तमाल करके हमको mechanical engineer से मिलता जुनता रखना है वहाँ पर हमको जाकर उसको रोग देना है the company entered into contract with Mr. Richie, a form of railway contractors to finance the construction of railway line in Belgium on subsequent reputation of this contract by the company on the ground of it being ultra buyers Richie brought a case for damages on the ground for breach of contract as according to him the words general contractors in the object clause gives the power to the company to enter into such a contract and therefore it was within the powers of the company more so because the contract was ratified by the majority of the shareholders Richie ने कहा कि ये perfectly valid contractor you cannot repudiate बाप मुझे बताईए Mr. Richie सही है या कौन बोलो sorry कौन सही है बताओ सीथा सीथा केस आपके सामने वो भाई क्या बोल रहा है general contractors में financing the financing the railway line construction of railway line in Belgium allowed है अपने का नहीं general contractors with respect to mechanical engineering देखो अगर आपने general contractors को unlimited इज़ट दे दी तो फिर fire insurance general insurance, dam construction insurance निकालना आप तो सब कुछ इसमें करो वे फिर तो कोई लिमिट ही नहीं फिर दुनिया का ऐसा कौन सा काम बचा जो आप नहीं गड़ सकते हो तो भाई मैं जनरल कॉंट्राक्टर को अनलिमिटेड पावर नहीं दूंगा लिमिटेड रखूंगा तो मेकैनिकल इंजिनेरिंग का Deut Belgium résum восक तो मेज़ सकते हे बाउर में फिरम लोट सकते हैं कर वह घलता है कर दकावरे कैन्व आप लूटुररा का लगड़ मेज़ है फिर में जनरे प्दूंग सकी जड़ेड़ ऑड़ है थर में marks फिल इट वुड भी अल्ट्रावाइज बेसिकली कोट ने कह दिया कि अगर आप युनानिमस रिजॉलिशन भी देकर बैठते ना कमपनी के हर एक मेंबर आके चिला चिला की भी अगर कहता ना हमें ये कॉंट्रैक्ट करना है हमें ये कॉंट्रैक्ट करना है तो भी ये कॉंट्रैक्ट पॉसिबल नहीं है एक वनस अल्ट्रावाइज इत गिलूलाविज़ बेह से आप लोग ऑबजेक्टलस को फ्यूचर में अल्टर भी करदोगे एम तो भी this contract was ultra wise the object clause which you know which by act of parliament they were prohibited from doing and therefore that transaction was null and void they go some है कि है कि आख आफ आज अगया मज़ा अगया पुरा foundation के दिन याद आगये निफिमाजा आगया ओ भाई ऐसाब जब जब दस पड़ाता हो ना मतलब इतना मज़ा आता है ना भैया आप लोग अपने जुनियर्स को बता सकते हो हम लोगों ने फांडेशन की सारी बैचेश आज लाँच कर दी है रिपया करके वहां पर भी हमारा सपोर्ट करें आप लोगों ने जो प्यार दिया है यह प्यार हमारे लिए बहुत बड़े रिस्पॉंसिविलिटी है हर दिन हमारे टीचिंग में आपको इंपरिमेंट दिखेगा हर दिन यह हमारा वादा है चलो कल टेस्ट है बहुत अमेजिंग पेपर सेट किया है प्लीज रिवाइस करना थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस करके आना और चीटिंग नहीं करना यह जो टॉपर का लिश्ट बनेगा मैं इन लोगों को लेकर AIR का प्लान कर रहा हूं तो मुझे कोई भी टाइम पासस में नहीं चाहिए एकदम इमानदारी से आपको आना है टॉपर लिश्ट में ठीक है चलो आपसे वाटसप पे बात होती है सर मेरी येस येस वोद्दार मुझे अपकोर्स याद है भाई ऐसे क्या कर रहा है येस चलो effect of doctrine of ultrawars the key effect will be as under whenever an ultrawars act has been or is about to be undertaken any member of the company can get an injunction or restraint in from the proceeding with it sir injunction और restraint ये भी मैंने आपको contract act में foundation में पढ़ाया है suit for injunction यहां पर आप लिख दो stay order say for example आप एक company के member हो company का नाम है क्या आओ जी खाओ जी लिमिटेड आओ जी खाओ जी लिमिटेड is a company engaged in the business of making food items अब आपको realize हुआ कि आपके जो डिरेक्टर है उन्होंने say for example so far furniture manufacturing machine purchase कर ली and they want to expand in furniture business as a shareholder you have a right to apply a stay order on that transaction वो जो furniture manufacturing machine आपके डिरेक्टर खरीदने जा रहे है आप उसके उपर injunction लगा सकते हो restraint लगा सकते हो और आप उस डिरेक्टर को ये काम करने से रोप सकते हो और by law उसको रुखना पड़े क्यों क्योंकि furniture बनाना ये food item बनाने से के बराबर नहीं है food item एक अलग business है furniture एक अलग business है और तुम्हें इक बात समझो ना यार law आपको कोई भी काम करने से नहीं रोक रहा law कह रहा है बिवकूफी से मत करूँ नहीं सुन मेरे इदर तिरको furniture बनाने का है सुन ए डारेक्टर इदर तिरको furniture बनाने मैं बना नहीं कर रहा हूँ मैं क्या रहा है तुम मेरे पपा का क्या जा रहा वाई तुuger बना कि आग लगा के volcano बना मेरे पपा का क्या जा रहा है मैं रोक रहा हूँ करह आँ कि मैं तिरको निगल लॉक सिपर लेकर घुमने मना करूँ तेको furniture बनाने है तो रिक तो मिल्क business में चला जा चला जा पर सो तू तु बस बना, तु खाना बना, तु मेरा सिर खा, अरे मतलब मेरा सिर मत का, तिर कुछ जो करना है कर, बट पहले alter the object clause, get the permission from the members and then do the transactions, अगर आप पहले transaction करने जाओगे, कोई ना कोई आएगा और आपके उपर stay order लगा दे, और अगर आप चुप चुपा कि किसी तरह transaction कर भी लेते हो, तो भी उस transaction का बाद में भी वो transaction को stay लगाया जा सकता है, रोका जा सकता है, उसका payment अटकाया जा सकता है and neither you, nor any third party will be getting any right against us, such transactions will be void ab initia, lawyer to Yash, thank you so much Yash, God bless you, God bless you, neither party, even outsider can sue for enforcement or specific performance of such agreement, reason explained under heading constructive notice, आगे हम पड़ेंगा, फिर हम आते है, liability clause पे, sir ये बड़ा important है, section 4, sub section 1, clause D, memorandum of the company shall state, अगर आपकी company limited by share है, तो liability of the member is limited to the unpaid amount of share, if any, held by them and in case the company is limited by guarantee, what is the amount of guarantee that the members are, you know, undertaking to contribute, अब guarantee company और company limited by share में एक बहुत बड़ा अंतर है, क्या, sir, company limited by shares में, you can call for unpaid value of share at any given point of time, while in the continuation of business or at a time of winding up or even after the winding up also, after learning होगा, while in the dissolution से उस दोरान, ठीक है, but अगर company limited by guarantee है, या कोई unlimited company है, तो आप बीच रास्ते में जब चीए, तब उन से पैसा नहीं मंगा सकते हैं, आप उन लोगों से केवल तब पैसा मंगा सकते हो, जब आपकी company winding up में चली गए, इसलिए या पे लिखा है कि, if the company is a company limited by guarantee, the amount up to which every member undertakes to contribute to the assets of the company in the event of its being winding up, wound up, जब company बंद हो रही होगी, तो उसके asset में आपको contribute करने बोला जा सकता है, इतना नहीं, तो winding up करना कोई सस्ता काम नहीं है भाई, liquidator आते हैं, आपकी asset लेते हैं, उसको बेचा जाता है, लोगों payment के आता है, उसमें बहुत ज़्यादा charges और fees भी बे करनी पड़ती है, official receiver, liquidator, फोकट में काम नहीं करते हैं, वो भी अपना पैसा recover करते हैं, तो अगर cost, charges, and expenses of winding up जो रहेगा न, या for adjustment of rights of the contributors among themselves, उसके लिए भी आपसे पैसे मंगाए जा सकते हैं, बट याद रखना, यह जो दोनों cases आएंगे, यह after winding up, या at or after winding up, starts, you cannot ask for their money, while continuation of the business of the company, जब तक company का business चल रहा है, आप उनसे बीच रास्ते एक रुपया मंगा नहीं सकते, ठीक है, so to the assets of the company, in the event of it has been wind up, while he is a member, और within one year after he ceases to be a member, for the payments of debts and liabilities of the company, और such debts and liabilities as may have been contracted, before he ceases to be a member, as the case may be, समझ में आया, पक्का promise, तोड़ promise, चल रहा है, जो अभी winding up के वक्त, जो members है, उनको list A में उनका नाम आता है, they are primarily liable for making payment to the company at the time of its winding up, एक और list बनती है, list B, this consists of those persons who were members of the company during the 12 month preceding the date of winding up, sir say for example, आपका winding up शूरू हो रहा है, सुनो न, मैं कुछ कहना चाहता हूं, तो सुनते क्यों नहीं हो तुम मेरा, सुनो ना यार, date of winding up, decide हुआ है, 15 August 2000, 2023, ठीक है, तो एक A list जो बनेगी न, इसमें, members as at, 15 August 2023, रहेगा, लेकिन जो B list बनेगी, तो A list से अगर पूरा पैसा रिकवर नहीं हो, तो B list वालों से भी हम पैसा ले सकते हैं, members, during last 12 months, यनि की, 16 August 2022 से लेखे, 15 August 2030, जो लोग थे, उन लोगों को भी यहां पे, list B में उनका नाम आए, भाया, transactions जो हुए, वो आपके देन्वर के भी तो है, है ना, यहां पे देगो, B list consists of those persons who were the members of the company during the 12 months preceding the date of winding up, B list contributors are liable to contribute if the amount realized from the contributors of A list is not sufficient to discharge the liabilities of the company, A list वालों से जितना ले सकते थे आपने सब ले लिया, say for example, इन से आपने maximum पैसा रिकवर कर लिया, हर एक partner ने बोला था, हर एक member ने बोला था, मैं एक एक लाक रुपे दूँगा, at the time of winding up, फिर मेरा guarantee है, उन सबसे मैंने एक लाक रुपे ले लिया, लेकिन फिर भी मैं अपने पूरे liabilities चुका नहीं पा रहा हूँ, कोई बात नहीं, आ जाओ, चुका देंगे, list number B निकालो, ये वो लोग है, जो last 12 मैंने में हमारे member रह चुके है, यहनिकि ये लोग अभी भले member नहीं है, लेकिन last 12 मैंने में कभी तूभी एक बार हमारे member बने थे, उने undertaking ली थी, तो उनके वक्त के पैसे आप उनसे ले सकते हो, और उनके पैसे चुका सकते हैं, इसका मतलब आप समझ रहे हो क्या, अगर आप एक guarantee company के member हो, membership छोड़के जब तक एक साल complete नहीं होता, आप completely risk free नहीं रहते, समझना यह बहुत बड़ी बात है, अगर आप एक guarantee company के member हो, आपको छोड़की जाकर जब तक 12 मेने नहीं होते न, तब तक आप safe नहीं हो, अभी भी आपसे पैसे recover किये जा सकते हैं, अगर list A से हमको पूरा हमारा loss recover नहीं हुआ तो, तो बचेगा, कोई नहीं, सब का बैंड बजेगा, थाना, सब का बैंड बजेगा, Example, Modern Furniture Limited, a company limited by shares, having share capital divided into shares with the face value of 10 each, out of which 8 is called, Mr. Singh, who is having 200 shares, paid all the 8 rupees on each of the shares he hold, while Ms. Sarla, owning 100 shares, paid rupees, paid rupees, paid 10, rupee 2 in advance, अच्छा, पूरे 10 रुपे उसने pay कर दिये, whereas Mr. Sanju, owing 250 shares, paid 6 per shares, ठीक है, यने उसने, उसके मतलब देखा जाए, तो 2 रुपे अरियर में है, ठीक है, अब आप, रुकू, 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 ठीक, चलो, पहले देख लो, face value क्या है, तो face value है, 10 रुपीज, हमारे question में, 3 महान उभा हुआ है, कौन कौन है, Mr. Singh, Ms. Sarla, Mr. Sanju, sing is king, sing is king, sing is king, Sarla और Sanju, इस सब S से क्यों चाले होते हैं, Sanju बावा, और आवास क्या बढ़ो, देखो बाई, ये बाई साब हमारे, 8 रुपे पे करके बैठे, ये मैडम पूरे 10 रुपे पे करके बैठी है, तो आकरी वाले भाईया, हमारे 6 रुपे पे करके बैठे, वाट इस दे, अचारू कुरू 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 कुरू, एक मिनिट, नमबर अफ शेर्स भी देख लो, नमबर अफ शेर्स भी देख लो, भाया, सिंग के पास है 200, सरला के पास है 100, और इधर है 200, इनके पास 200 शेर्स है, इनके पास 100 शेर्स है, ठीक है अब आप मुझे बताइए वाट इस दा मैक्स लाइबिलिटी ऑफ इच और एवरी परसन बहुत इजी क्वेशन पड़ा पर बड़ता हूँ हाँ चल भाई मुन्ना बोलू हाँ जी अब यह जो क्लास में चायट कर रहे है बच्चे मैं आप लोग अभी चायट पढ़ रहा हूँ तो कल से केवल वही बच्चे क्लास में रह पाएंगे जिन्नोंने क्लास पे करके हमारा पार्ड बने है तो मैं प्लीज आप से दुबारा रिक्वेश्ट करूँगा क्रि चलो बहुत अच्चे सही आंसर मुझे आलरेडी आना शुरू हो चुके है सब नंबर वन आप यहां पर दो रूपए इंटू तो हन्रेड शेर इंटू टू रूपीज आप क्लेम कर सकते हो यहने चार सो रूपए आप लेम कर सकते हो बराबर मिसरला से आप 0 रूपीज क्ल यहार रुपह ले सकते हो यहने की 1,000 रुपीज पर शेयर वाल थोड़ फोर फोर मिस्टर संजू तो टोटल रुपीज दाट गें बाई अल इस थ्री मेंबर्स विल बी पॉर्टीन अड़ वो टोटल निकालने की अभी ज़वरत नहीं है और भी मेंबर्स कंपनी के होंगे त मैं आपको आंसर दिखा दे रहा हूँ यहां पर आ गया लाइबिलिटी विल भी पॉर अंड़ेड निल एंड थाऊज़र आया इसी एक क्वेस्टन येस पक्का प्रॉमिस ठीक है कैपिटल क्लॉस जाने से पहले मैं आज एक नए स्टूडेंट से बात करना चाहूंगा तो से आज बात करना है मंदीप से बात करो जो नहीं आये हो हैंड रेस करें अधिक अधिक आप लोग चाहों तो तब तक नेचर नेचर स्कॉल वाला ब्रेक ले सकते हो जो यूट्यूब पे है या हमारी चैट भी सुन सकते हो वाकि अमन्दीप तुमारा आवाज आ नहीं रहा इविटा तर लास दी रो तो हम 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 बदले में तरे माहें लागे जो कोई सारी दुनिया भी दे दे अगई तो किसे दुनिया चाहिए तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए किसी की ना मदद ना दुआ चाहिए तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए तुहीरे तुहीरी तुहीरे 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 tuna मेरी मैं। तिरा गुर्चति अमडुति या कितनी जान हुआ वह बार को जया का अवाज नहीं आता है और हुआ है आपकर शाल दिनतलां हैं और यहु रहीं स्थी और गय दो अजिए निग कर दो एगलाट ढट अविसक्ट अच्छा अट्टी तैय छिए इंप रहुड्ट इवर्य तॉर्य तो फ्सी कि अच्छ प्याय। प्रूम्मोंट तॉर एकल और उन्ड ली के रेंगे ऑद जर अड़ वा इन से एफ लड़ ऑने पूने so ajit are you understanding like because i'm using entirely hindi and also you're able to comprehend and understand yes sir i am able to understand and moreover okay okay that's so i'm so happy to because see i used to just assume that okay south students will you know maybe don't like the way i teach or maybe they'll not understand the way i is because i use a lot of hindi words as well so yes sir yes obviously i like your teaching foundation from you oh so you already know that how i teach i think we uh did you call me or like did we chat i think i remember talking to uh on the first day i focused on okay uh you were in the i was in that club oh yes yes correct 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 yeah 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 i understand but somehow i was feeling you have i like mine's there so so uh you like you you understand everything right all the subjects you are able to understand comprehend other than okay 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 that's that's good but i'm so happy that you are here and i'm really honored bro yes so you're all ready ready for the test for tomorrow yes sir amazing and amazing proud of you man thank you god bless you we'll connect again okay it's a long class thank you thank you thank you thank you so much god bless you that's so sweet yeah i'm so happy i'm able to cater to all the students in india oh yes sir i have to go to the school of all the students in india oh yes sir i don't know what to say oh my god oh my god bless you कि अल्य मोक्षक यार मैं आने वाला हूं नापपूर से होच थि अगर कुछ होता ना तो आप जरूरा हूं भी अमराई नाप भात हु आप अपने अमरह होती हो भी एपने रहहों आधर विल्कुल आना है तो थी हैं तो थेmmल थू आरहा है थेammल लूण तो पुरा प्रिपेरेड है यह राइटिंग प्रेक्टिस करना वेजिंग और बोलना चाहते हो अथर भाई अरे याँ अधाट तो सूइट फिर वें इस एपिक और यह हो जाए ना और यह हो रहा है यार 1000 पीड तो अब हमारे दिमांग में अभी सिर्फ एक इवर्ड घुम रहा है चौबिस घंटे से कंटेंट क्वालिटी रिस्पॉंसिबिलिटी अभी हम हर एक एड्युकेटर विर स्ट्राइविंग तो भी बेस्ट वर्जिन ऑ और आपने आइधिंग देखा भी होगा भी इतना आप फांडेशन में पढ़े हो तो यू नो है ना इस अमीजिंग अरमीजिंग करके फिर से आजाए एक पाच-दस मिनिट की एक और अचले एक और ले लेता हूं अमंदीप से बात ही नहीं उपा रही एक बार कॉल लेता हूं अरे अमंदीप भाई कि अब आफ्टर निन ब्रो फाइनली आपकी मदूर आवाज सुननी मैंने आज कि कहां से अमंदीप अब इस और यह आवाज निया कहां से अधेरा दून से और भाई साहब तो वहां तो फुल मजे होंगे अभी कैसा एंवर्मेंट कि अरे यार माहूल ही अलग हो रहा है चाइवाई लेकर बैठ होगे तो वहां अधर सर्फ बढ़ाओ पड़ाओ तुस्किया मारते हुए कैसे चलते यह प्रिपरेशन क्लासिस कैसा लग रहा है कि इसके लिए तयार कि क्या लगता है टॉप फ्री में आ जाओगे अब आप अधी आधी मैं अधी आधी कॉंट प्रावड अभी बाट करने ना बिल्कुल आप मुझ से कर सकते हो वेरी इस के लिए भी हम लोग ने ग्रूप तो बना रखा है उसके अंदर भी हम हम अक्टिव है दीरे दीरे हमारा activity level बढ़ेगा अब हमारा YouTube से पूरा ध्यान intermediate का हट के हम पूरा इस class पे आने वाला है तो be prepared be ready with all the content all the charts, notes, queries if you have हम लोग सारे के सारे हम लोग ask me anything का भी plan कर रहे है तो आप मलब समझ रहे हम लोग हर मुमकिन कोशिच कर रहे कैसे लिया है और हो सकता है कुछ चीजें हमारे दिमाग में ना है जो आपके दिमाग में आए तो as a student आपको भी कभी कुछ लगता है ना अमिंदी भाई आप बिंदाज बोलने के सर आप ये कर सकते हो आप वह कर सकते हैं विल डेफिनेटली ट्राइर बेस्ट दू एवर्टिंग ना थैंकि सो मच भाई अब चलते हैं आगे कैपिटल क्लॉज में सर एक बात बोलना है फांडेशन में 80 परसंट आया था इंटर में 85 आना ओ भाई साव अतर्व तो आ रहे हैं ये फिर तो अब मैं आपको टॉपर लिस्ट में देख रहा हूं अल्रड़ी और अब देखो ऐसे जो स्टूडेंट्स से जो इतना कॉंटेंस लेके बैटे है आप के लिए तयार हो जाओ अब पूरी जान लगात होगे ना इस क्लास में हम चारो एजुकेटर जो जिन से भी आप पढ़ रहे हो अगर आप उन एजुकेटर को 100% फॉलो करें और एक बार जान लगात होगे ना आप मेरिट में आ स सेक्षिन 4 सुब सेक्षिन 1 लाउसी सब्वास्ट बहुर्स रिखिर आप इस ते हम ऑथराइज्ट नमिनर रजिस्टर्ड तो या टोटल लोड रिखिर खेंट उन वाण केटें और पैंट्ट इलिए अट्विजिंग दिरॉ इंटू इंटु आरउट नीच्ट पिक्रिद म थे याद है 15,000 करोड का देखा तला आपने 15,000 करोड का आपने देखा उसके नीचे क्या लिखा था क्या लिखा था उसके निचे लिखा था चौदा हजार क्रोर शेर्स और फिस टैनीच एंड वन ताउजन क्रोर शेर्स और फिस टैनीच दिखा वो जो 1010 था न वो उसका फेस्ट वैल्यू था तो आपने अपने टोटल शेर कैपिटल को पहले तो ब्रेक कर दिया के नमबर ऑफ शेर्स और फेस्ट वैल्यू पर शेर में उसके बाद आपने फॉर्दर डिवाइड किया उसको इक्विटी शेर प्रिफेरेंट शेर्स में ठीक है अगर याद नहीं कि तो मेरेको कोई शरम नहीं दिखाने मैंने आपको एक केबल दिखाया था जिसके अंदर उनने शेर शेर्सब्सक्राइब किये ये लिखावा था और उसके बाद में उनकी सिगनेचर थी और ऐसा साइड में एक rapidlyफेनेस का भी सिगनेचर उसके अंदर किया था की नहीं किया था तो यह सब क्या था उसक्राइबर सिनों ने और Państ- Aufgabe कि अ आता है subscription clause again section 4 subsection 1 clause e sub clause 2 requires memorandum of the company shall state the number of shares that each of the subscriber intends to take okay indicated opposite to his name in case of company having share capital minimum a share आपको लेना पड़ता है maximum का कोई limit नहीं जितना चाहे आप ले सकते हो यह जो nomination है आप यहाँ पर लिख देना only for अच्छा लिखा ही है only for OPC यह सिर्फ और सिफ OPC के लिए section 4 subsection 1 clause f requires memorandum of a company to state the name of a person who in the event of death of the subscriber will become the member of the company यह क्यों होता है यह इसलिए होता है ताकि perpetual succession बना रहे और OPC का member मर भी गया तो भी वो OPC continue कर समझ में आ रहे है ठीक है फिर बात करता है forms and schedule related to memorandum the memorandum of a company shall be in the respective forms ABCDE यहां पर दिया है अब मैं आपको memorandum और articles के सारे schedules और forms बता देता हूँ आप लोग एक बार ही अपने बुक में लिख लो आजा मेटा मैं यह सारी चीज़े जो questions, charts, application यह आपके किताब में लिखना है अपना क्या नाम है उसका अंकित लिख रहा है अंकित कुमार लिख रहा है कि अंकित श्रिवास्तव लिख रहा है कौन आरियन नारियन नारियन नौट अंकित कौन लिख रहा है रहे वो मेरे को किसने बेजा था अब हर एक चीज क्लास में जो हम पढ़ाते हैं वो कौन लिख रहा था वह वैसा मैंने आपको बता था ना वैसा लिखने का हर एक चीज चल बात करते हैं इसके बारे में इस टेबल्स अब लिक एवे एवे अटिकलर्स कि टेबल्स है एए बी एटी डी अधिए यह जो सारे है यह सारे की सारे मेमोराइंडम के टेबल्स की शारे की सारे डिकले कि आप लोग पूरा कंपलीट लिखेंगे ठीक है कर फेला है अब कंपनी कि लिमिटेड बई शेर्स कंपनी लिमिटेड बाई ग्यारेंटी नॉट हमिंग शर्कापिट ठीक है फिर है कमपनी लिक लेना बैटा फाउंडेशन के बुक में लिका है आपके मालू में को लेकिन अब वो बुक आपको ना मिली है कभी वापस और ना मिलेगी और मिल भी गई तो आप वापस उसमें से पढ़ोंगे नहीं है विंग शेयर कैपिटल अनलिमिटेड कमपनी आला स्कम करो विटा और यह भी सोचो कि आप जितना लिखोगे उतना आपको यह क्लास इंट्रेस्टिंग लगेगा बोर नहीं लगेगा ठीक है तो आपको यह दो आपको यह दो आपको यह दो कि अउस्टय। शिर्ट एंखर वोग्य बनाते वक्ष्ट दो चार पाज़े साथ आठ दस लोग डिपेंडिंग जो भी है वो लोग अपना नाम सब्सक्राइबर करके लिखते अपने शेर्स ले ले लेते हैं पर शेर्ट तो और भी होता है company के और भी members लेके रखते है भले उनका नाम memorandum में नहीं है but still they are the members of the company and उन्हें हम shareholders कहते है तो subscribers are those the shareholders whose name is mentioned in the this clause association clause of memorandum of association of the company so overall में there is no difference but just because they are subscribers उनके ओपर थोड़ी responsibility जादा होती है because अगर company form करते वक्त आप कोई गलत information दे देते हो तो नॉर्मल मेंबर्स को नहीं सब्सक्राइबर्स to the memorandum को जिम्हेदार ठहराया जाता है क्योंकि उन्हें वाँ पर sign की ओटी है वेरी गुड दिली देवास्ती बिटा बहुत कम चैट करते हो लेकिन आप लास में आते हो चेंज कर रहा हूँ है जी एच आइच आइए जी यह होता है आर्टिकल्स के जो सारे के सारे यह आर्टिकल्स अब्सक्राइब्स यह जो टेबल्स है यह आपको देखे इसलिए रखे ताकि आपको तकलीट ना हो आप कौन से टैप की कंपणी बनाना चाहते हो डिसाइड करो उसका एक सैंपल रेडी है वो टेबल उठाओ उसमें अपने डीटेल्स डाल दो और वह आपका मेमोरान ने मार्टिकल्स बन गया कंपणी बना लो तो आपको बैटके पूरा बनाते बैटने की जोरत नहीं पड़ेगी तो पहला कंपनी लिमिटेड बाई शेयर ठीक है दूसरा कंपनी लिमिटेड बाई गैरेंटी हाविंग शेयर कापितल कंपनी लिमिटेड बाई गैरेंटी कंपनी ऑभस्चफिकल्ड लकribी अलिमिटेड बुम्विंड ल कंपनी प्रभस्चिकल्य लाग्ऑनjang प्लिमिटेड गॉस्चफचुल्णाय not having their capital hello done in the gree except for has uhana yeah okay yeah oh kiss me jana और मौत आनी है आएगी एक दिन डन ओके आफ यह विप्वेस्टेंस आप भीना देखिए क्वेस्टेंस का अंसर देंगे आ वांट टू ओपन कंपनी limited by guarantee having share capital मुझे बताइए memorandum के लिए मैं कौन सा form लूँ और article के लिए कौन सा लूँ unlimited not having share capital limited by share and guarantee not having share capital चलो इच फड़ा फड़ा बताओ company limited by guarantee having share capital memorandum कौन सा लूँ टेबल बताओ फड़ा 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 इधा टेबल बताओ कौन सा टेबल लूँ हाँ हाँ है यह एर आंसर कि इतना क्या तुम लोग धीरे धीरे करते हो यार इधर बताओ पेड़ क्लास में हाँ पहले वाला आया बराबर सर यहां पर आएगा टेबल सी और आर्टिकल कौन सा आएगा कंपनी इमिलिट पर गैरेंटी हैंविंग शेर कैपिटल फोलो ती जी देखो पहले सहीर करें एक सेकेंड का अंसर बताओ सेकेंड का अंसर बताओ फटा फट भीना देखें यार यह यूट्यूब के बच्चों को यार तुम राज रिस्पांस ही नहीं कर रहें फिर क्या मतलब है लाइफ में दूसरा बताओ चलो मैं अब मैं यहां पर चैट देख रहा हूं अपने क्लास में चैट देख रहा हूं जे तो डी जे ब्रावो नेक्स्ट पड़ा फट यूट्यूब पर क्यों नहीं आंसर आ रहें क्या प्रॉब्लम है नहीं देखो एक तो यह थेरी क्लास है उपर जगर आप पार्टिमेड भी नहीं करोगा तो मज़ा क्या फिर आप यूट्यूब पर क्लास देखके मतलब क् यह तो फ्री क्लास है तो हम क्या क्यों हम लोग एफर्ट दाले लर्निंग रिक्वार्स एफर्ट फ्रम बोथ साइड आय का आई डोंट सी एफर्ट फ्रम यूरें वेरि गुड रिदेश परव प्रावड अफ यू बटा रिशी श्रीवास्त हो आइं प्रोड अप यूझ last very good very good kushal thank you last but i guarantee not having share capital guarantee not having share capital dh dh rishi are you sure guarantee company but unlimited guarantee company not having share capital तो कभी होई नहीं सकता है यह कॉंबो ही अविलेबल नहीं है पार एफ बी जी सी एच डी आई एडी गी जे और एडामें आए सुनों A और F एक कॉंबो है ठीक है हम सारे कॉंबो यहां पर देख लेते A और F एक कॉंबो है ठीक है इसके बाद दूसरा जो कॉंबो है वो है B और बोलो एक्च बी और एच का कॉम्बो ये इसकेंड ओमबो इसके बाद जो तीसरा है वो है है ऑर जी कॉछ कॉमबो यह फॉर्थ और फॉर्थ कॉमबो वह कॉण सा है है एक अनलिमिटेट कंपनी का कॉंबो बच गया था नहीं है वह भी देख लो तो हमारे पाचों कॉंबो हमारे सामने आ जाते है इसके अलावा कुछ नहीं होगा तो इनके अलावा ना जबर्दस्ति कहीं पर और कुछ गुसाने का नहीं कि बोलो इसका हाँ लास्ट इ और इ और आए बराबर इ और आए यह आपके सारे के सारे कॉंबो पॉसिबल है इसके अलावाट अब आप सीजे नहीं कर सकते आए चरब limited स्थ और कंपनी इसेınd है इसेंश के लावा क हॉपि और कॉंबो नहीं होगे तो Treatment and schedules आपके सामने आ चुका है the memorandum of a company shall be respective from specified in tables ABCDE in schedule 1 of the act as the case may be मैंने ये सारे आपको बना कर बता दी as per section 399 a memorandum is a public document consequently every person entering into the contract with the company is presumed to have knowledge of the condition content therein इसे हम क्या कहते है doctrine of constructive notice जो भी व्यक्ति हमारे company के साथ काम करने आ रहा है वो हमारे memorandum, articles, special resolutions और सभी document जो registrar के पास हम लोग submit करते है जो available है public document है वो सभी information को देखकर, पढ़के और समझ के हमारे साथ business करने आ रहा है ये हम assume कर लेते हैं और इस assumption को बुला जाता है doctrine of constructive notice तो suppose करो हम ice cream manufacturer है अगर मैं shoes manufacturing machine purchase करने आ भी गया आपके पास तो आप मुझे shoes manufacturing machine मत बेचो, अगर आप बेचोगे तो अपने risk में बेचोगे, क्योँ? क्योंकि मैं जब आपके business कर रहा हूँ मैं assume कर रहा हूँ आपको मेरे memorandum और articles के बारे में पता है भले आपने actually पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो, समझा हो, नहीं समझा हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं मैं assume कर लेता हूँ कि आप उसको पढ़ के आए हो समझ के आए हो तो अब मैं क्या करूँगा? मैं आपको बोल दूँगा, जाओ मैं आपको पैसा नहीं देता और आप मेरे अगेंस्ट कुछ नहीं कर सकोगे क्यों? मैं बोल दूँगा आपको नहीं समझ में आ रहा था क्या? आपने अपने मेरा memorandum नहीं पढ़ा क्या? तो यह आपकी गलती है मेरी गलती नहीं, आपकी गलती है अस पर section 4, sub section 7 एनी provisions in the memorandum और articles in the case of a company limited by guarantee and not having share capital shall not give any person a right to participate in the divisible profit of the company otherwise than as being a member if the contrary is done, it shall be void यह बहुत important point है ज़रा ध्यान से देखने एक तो आपकी जो company है वो company कौन सी है? guarantee company not having share capital अब आपका जो profit है वो जिन लोग ने guarantee दी है जो members है, उन members के अंदर distribute होता है अगर आप हमारे company के member नहीं हो और आपने हमें कोई प्रकार की guarantee नहीं दे रखी है तो आपको कोई अधिकार नहीं है हमारे divisible profit में अपना dividend claim करने यह profit केवल उन members का है जिस member ने actually हमें बैठके guarantee दी है and therefore if you are not a member of such company you will not be entitled to divisible profit और अगर मैं आपको divisible profit देने की बाद भी करता हूँ तो such transactions are null and void I can't share my divisible profit with anyone because यार यह तो हलत हद हो गई न कुछ members guarantee दे रहे बाकी बाहर के लोग जो company के members भी नहीं है जिन्होंने जिनका कोई लेन देन नहीं है why should I share divisible profit with those people if they want profit why don't they become members why don't they agree to contribute to the assets of the company in the event of winding up and pay for cost and expenses of winding up so भाई देखो व्यवार दोनों आज से चलता है इस हाथ ले इस दे यह प्यार का है दस्तूर और यह बिजनस का है दस्तूर अगर आप से लेने के लिए बैटे और देने के वक्त में आप अगर नहीं देने वाले तो आपको यहाँ पर मैं भी कुद्ध देने के लिए तयार नहीं हूँ ठीक है इसे कंपनी में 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 मेंबर कैसे बनते है अगर इसे को नहीं देने का तो यह वादा भी वाइड है और आप एंफोर्स नहीं कर सकते वांने याष one yes absolutely correct so if अब बात करते ह्या articles of association ग्वार्ण में actually article of association of a company they contain internal rules and regulation of a company it is complementary to memorandum and together to the charter of the company the article establish a contract between the company and the members and between the members inter se मैं लब एक दूसरे के बीच में this contract governs the ordinary rights and obligation incidental to the membership of the company section 5 of the company's act and rule 10 and 11 of the company's incorporation rules seeks to provide the content and model of the article of association आपके सामने मैं content and matters to be included in articles लेके आ रहाँ the articles of the company shall contain number 1 regulations for management of the company कोन डिरेक्टर रहेगा क्या कर सकता है क्या उसके पावर में आता है क्या नहीं आता है company के rules regulations क्या है shares के related rules regulation क्या है voting के related proxy के related directors के related registers के related resolutions के related ballots के related registered office के related हर चीज़ के rules and regulations आपको articles में मिलेगे बिटा memorandum एक company को पैदा करने वाली मा है articles उसे पाल post कर बड़ा करने वाली मा समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है क्या memorandum तो company को केवल पैदा करता है उस company को पाल पोस कर बड़ा करना day to day affairs manage करना उसके rules and regulation decide करना ये articles of association का काम है memorandum एक आपको एक overview देता है एक धाचा बनाता है उस धाचे के अंदर जो सारे matters आएंगे ये articles आपको बताते है ये जो matters रहेंगे it will be prescribed by the rules and उसको आपको follow करना है अब company में also include some additional matters in the articles as may be considered necessary तो याब देखो जितना हम बोल रहे है वो तो आपको article में include करना ही है अगर आप चाहो तो उसके अलावा भी आप rules बनाकर डाल सकते हो हमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो हम कह रहे है वो तो उसमें रहना ही चाहिए अब आतीए बात entrenchment की entrenchment is a chronic or deep-rooted fact of an attitude, habit or belief that is firmly established or accustomed therefore it becomes difficult or unlikely to change to illustrate men don't cry ये एक habit एक attitude है एक belief है even though it is not true but it is a belief entrenchment है वैसा है एक deep-rooted fact है entrenchment may be possible for processes as well as procedures in both the way that processes are so well established it becomes difficult to change them or make process of change so rigid that process becomes well established students here we are studying the word entrenchment with the sense of making the process of alteration in the articles more difficult in order to enhance the protection actually entrenchment का मतलब होता है making things stricter actually to restrict चीजों को और difficult करना ये ही entrenchment का मतलब usually an article of association can be altered by passing SR at GM but entrenchment makes it more difficult to change कैसे हैं? हम आपको बताते हैं आप लोग अपना रजिस्टर्ड ऑफिस change कर सकते हैं? कोई दिक्कत नहीं है I don't want this to be altered very easily I personally don't want to these things to be altered easily right now it can be altered very easily by passing SR at GM I want to make it stricter and therefore मैंने अपने articles में entrenchment कर दिया और entrenchment करके मैंने यहां पर लिख दिया कि अगर आप registered office change करना चाहते हो आप change कर सकते हो लेकिन इसके लिए आपको UR at GM pass करना पड़ेगा देखो law कहता है कि इस case में SR at GM से काम हो जाएगा लेकिन मुझे तो law को और strict करना है न companies act द्वारा लगाएगे restrictions को मुझे और entrench करना है और strict करना है और rigid करना है और difficult to change करना है difficult to alter करना है तो मैंने article में इस प्रोविजन को entrenchment कहते है to make things stricter अब यह entrenchment करना यह change यह hardness उसके अंदर लाना इसके दो तरीके हो सकते है सर entrenchment के life में दो तरीके है बताईए सर एक तो आप entrenchment कर सकते हो during incorporation of the company एक आप entrenchment कर सकते हो during incorporation of the company और यह बड़ा असान है क्यों? क्योंकि आपका जो step number one है incorporation का वो step number one ही है memorandum और article submit करो तो आप क्या करो directly entrenched article submit कर दो क्या करो entrenched article of association submit कर दो और उसी के साथ अपने आपको register कर लो you will have the entrenched article as your article of the company बात खतम सर मुश्किल हो जाता है after incorporation अगर company अपन गई है incorporate हो चुकी है और उसके बाद आप entrenchment करना चाहते हो तो यहाँ पर अब आपके लिए चीज़े difficult हो जाएगी अब अगर आप entrenchment करना चाहते हो तो इट विल डिपेंड कि आप कौन से type की company हो private company हो या public company हो अगर आप public company हो आप entrenchment करना चाहते हो आप sr at gm पास करके यह entrenchment को validate कर सकते हो लेकिन अगर आप एक private company हो तो आपको ur at gm पास करना पड़ेगा यहनिकी unanimous resolution आप general meeting पास करना पड़ेगा और उसके बाद ही जो entrenchment है वो हो पाएगा change महाँ पर हो पाएगा फिर वो change आप आरोसी के पास register करोगे और entrenched article आपके final article बन जाए समझ में आ रहा है चार्ड बनाईए मैं आपको जल्दी से text फढ़ा देता हूँ वक्त कम है फढ़ा फट manner of inclusion of entrenchment the provision for entrenchment shall be made either on the formation of a company or by an amendment the articles agreed to by all the members in case of private company and by special resolution in case of public company whenever you do entrenchment the company will give notice to ROC कि भाई हमने ये entrenchment किया है प्लीज अपने पास इसको note down करके रख लो in the spice plus form along with the fees as may provided at the time of incorporation of the company आप entrenchment कर सकते हो कोई उसके लिए problem नहीं in case of an existing company आपको form number MGT 14 within 30 days of the date of entrenchment of the articles along with fees आपको file करना है ROC के पास ठीक है यहाँ पर आपका entrenchment होगी तो अगर आप company बनाते वक करना चाहो तो spice plus में entrenched AOA देदो company बनाने के बाद अगर करना चाहो तो MGT 14 form भरो private company के लिए UR GM लगेगा public company के लिए SR8 GM लगेगा फिर आप यहाँ entrenchment कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है entrenchment होते ही 30 days के अंदर MGT 14 form भरके ROC को inform कर entrenchment का form दिखाता हो बेटा एक बार model of articles क्या मैंने आपको अल्रड़ी पढ़ा दिया model of articles FGHIJ ठीक है आप जो भी company बनाना चाहते हो आप appropriate articles देख सकते हो मैंने सारे articles आपको दे दिये ठीक है चली मैं आपको वो चार्ट दिखाता हूँ उसके बाद यह छोड़ा सा पैरा and then we will be done with the class ठीक है articles के model बता दिने मैंने आपको ठीक है तो अब फटा फट देखो हमार पास 8 मिनिट है 2-4 मिनिट में यह case complete हो जाएगा doctrine of construction notice हम लोग कल start कर देंगे और you know we are at the very मलब end भी नहीं बोल सकता है वैसे ठीक है अभी हमारा बाकी है कुछ कुछ चीज़ है बट हम लोग ने अच्छा कासा content cover कर लिया है unfortunately मैं पूरा का पूरा चैप्टर यूटूब पे नहीं दे पाया हूँ क्योंकि यह आज का last lecture है कल lecture नहीं होने वाला तो I am so sorry जो लोग free classes देख रहे हैं absolutely sorry मेरा यह intention नहीं था मैं भी कोशिश करूँगा तो मैं कोशिश करूँगा लेकिन अगर मैं यह चैप्टर नहीं भी दे पार हूँ कि अभी आधा ही हुआ है और दो-तीन lectures के लग जाएंगे तो दो-तीन lecture और देना मुझे मुझे मुश्किल लग रहा है तो मैं आपसे request करता हूँ यार प्लीज हमारी पेट भाट आश्यकर आप जालू जालू चलो च्ट्टेट्स अरे दॉजज़ तो तेक अट सब्सक्शन 8 प्लीज आधा इंपसे लिए मिशशव इन अप्लीज प्रेंश्स्तर अच्क्रण अटे। ये पूरा का पूरा परगराफ वहाँ दिफिकल्ट है लेकिन इतना चपरिय में आपको क्या बता हूँ ये क्या कहता है say for example आप company limited by share बनाना चाहते हो तो आप memorandum का table A उठाओगे और article का table F उठाओगे बराबर AF करोगे आप law कहता है कि unless and until you specifically exclude or modify or entrench or change anything in the table we will assume that whatever is there in the table is your actual article and that will be applicable on the company जब तक आप उन table में कुछ alteration, modification, entrenchment या change नहीं लाते तब तक जो model है वो ही आपका original article है और वो ही आप पे applicable होगा ये हम assume कर रहे हैं और वो table with those exceptions and modification आप पे applicable हो जाएं now subsection 9 restricts the scope of the section to the articles either registered or amended under this act hence no provision of this section and subsection 5 shall be applicable to the article registered under previous company law provided not amended under this act तो ये जो मैंने बताया ये सिर्फ और से this law है येनि की companies act 2013 की बात कर रहा है अगर आपके आर्टिकल 1956 या पुराने law में बने आप ये वाला logic उस पर लगा नहीं सकते क्योंकि पुराने tables अलग थे तो आपको ये करना पड़ेगा आपको क्या करना पड़ेगा नए applicable tables आप पे applicable करवाने पड़ेगे तो आपको amendment लानी पड़ेगे है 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 आपको में अधिकल में इंटर्न रिगूलेशन होते है और आटिकल कमपनी और उसके members के बीच में और members के आपस में बीच में relation established करता है सर क्या बढ़ा है memorandum या article of course memorandum memorandum cannot include any clause that is contrary to the provision of the law हाला कि article जो है वो subordinate है यह law के भी नीचे है और memorandum के भी नीचे है therefore अगर कभी भी conflict होता है दोनों में तो memorandum जीत जाएगा because memorandum is boss तो सबसे उपर आता है law सबसे उपर आता है देश का समिधान constitution constitution के नीचे laws laws के नीचे memorandum memorandum के नीचे articles scope memorandum lays down the scope beyond which the activities of the company cannot go अप object clause of memorandum के आगे नहीं जा सकते अगे नहीं जा सकते an act done by the company beyond the scope of the memorandum is ultra vats and void they cannot be ratified even with the unanimous resolution of the shareholders articles provide for regulations inside the scope established by MOA and hence acts beyond the articles can still be ratified by the shareholders provided provided the acts do not go beyond memorandum तो यह मैंने जो चार्ड बनाया था ना उसमें दो लाइन बारी थी कि आटिकल के नीचे allowed memorandum के नीचे लिकिन आर्टिकल के उपर ratify कर सकते हो memorandum के उपर अब आपको भगवान में नी बचा सकता है तो आज के लिए इतना ही कल से paid class में हम लोग पढ़ने वाले doctrine of constructed notice जो लोग हमारी class जॉइन नहीं कर पाएंगे उनसे मैं request करूंगा doctrine of construction इंडॉर management हम अल्रडी foundation में पढ़ चुके है आई थिंक कि आपको इसमें जादा कोई changes नहीं आएंगे पढ़ कि आप इन चीज़ों को समझ सकते हों लेकिन alteration का जो concept है यह टेकनिकल concept है और मुझे परसनल लगता है इसके लिए आपको मेरी जरुवत पढ़एंगे यह थोड़ा प्लीज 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 गोटो एकागरता.co.in रिसेंटली मेरी क्लास के जो भी रेट्स है बिकॉस अब ओफ एक लिमिटेट पीरिट तक ही रहेगा अपकोस के बाद नहीं रहेगा या चेंज होगा I don't know तो आप वहाँ पर जाके क्लास को पर्चेस कर सकते हैं thank you so much it was wonderful journey on YouTube with you all and thank you so much for all with to all the thousand students who have trusted us with your studies and with your future I assure you मैं हर मुम्किन कुशिच करूँगा आपको best से best देने के लिए जो क्लास में बच्चे है भाई आप तो हम लोग तो साथ में ही पूरा एंड तक आप मेरिट में आके रखेंगे तो मैंने question paper कल डालने वाला हूँ इस पर एक आगरता की टेलिग्राम चैनल पर और answer paper परसो डालने वाला हूँ और परसो का जो class होगा या उसके बाद next day का ज को और वहां पर मैं topper का लिस्ट बनाऊंगा और वह topper का लिस्ट सभी students के दाद share किया जाएगा वह topper का लिस्ट अगली टेस्ट तक सेम रहेगा मैं toppers को वही उन लोग को टॉपर मानूँगा जो अगली टेस्ट तक जब तक टॉपर लिस्ट चेंज नहीं होते हैं ना चल सुष्मिता क्या आपको आवाज आ रहे हैं मेरी हलो हलो है सुष्मिता गुड़ आप्टनून इंग्रेट आप कैसे हो आप सुष्मिता आप माई शूरू करना चाटा है अर्वाज तो मतलव आग लगा दिरह हम लोग so you were able to comprehend understand whatever i teach right no issues have you I mean I like your teaching oh my god that's I am honored I am blessed to have you in this class and thank you so much I'm sure you have selected a wonderful career option you're going to you're going I love this selection of yours. Thank you sir! I mean, because of you I could understand Hindi. So I just thought It's amazing. And you are able to understand, right? Even like I use Hindi, but then you because sometimes people say that Sir, I'm very fast to speak and you don't understand it. Is that happening with you? No it's not. I mean, I could understand your words but I couldn't understand. Okay you do. Oh I work on something. But I keep that in mind because i think i have couple of students from south also so i'll keep you guys in mind anytime you know if you feel like all right sir this word i did not get it or please repeat it in english you can just write it down once sir please repeat it in english i'll try my best to cover as many things in english as well i want results i am ready to go any length i can do whatever it takes i want results i want good results okay so i'm always here if you need any help just you know i'm one call away thank you sir it's very i'm i'm very much happy get habitual this is gonna happen a lot of times in the classes it's been so many days since i i mean i took i completed my degree i mean it took many days me to talk to a teacher like this so i'm nervous you don't sound that nervous but you have practiced enough i think it's been many days now sir correct i didn't even communicate outside the house so it's a little bit nervous don't worry we'll do all the communication it takes here in this class itself thank you sir thank you so much it's happy to talk thank you thank you it was my honor thank you so i wish you all the best for your future thank you sir thank you god bless you thank you sir okay next stop puja jangir piram sumit sharma se do you want to do it your time to do it on the and you are the best for yourself this is why you are can't you go inside the website to find the information that you may want to do it when you यार इतना मैं बताओ इतना इतना खुश हुए जानकर कि आपको मजा रहा है क्लास में और वाट एल्स एक्सपेक्ट तो चिन्ने में तो यार फिर तो आग लग रहा है चिन्ने में इतना बड़ा मार्केट है इंस्टिल आइपल टूटेट इस्टुटेंट आइस वेरी बिग तो कैसा ओनलाइन जर्णी कैसा लग रहा है मलब कर सकते कम्मुनिकेशन इस लिए इंपक्ट ओपलाइन में बता है एक बार कर संकोचित हो जाते गार इसना बड़ा क्लास है क्या बोले कैसे यहां पर इंफेक्ट शुटेंट्स लिग देता है कि चलो लिक तो देता है सर नहीं आता है नहीं आता है और कुछ भी लिख सकते है आप बिल्कुल बिकुस क्या है कि सर अगर पढ़ लेंगे तो क्वेशन देगो आंसर करी देंगे तो अमेजिंग यार और कल की टेस्ट के लिए प्रिपेर्ड हो अच्छी थोड़े लेट जोई इन दियते तो में थोड़ा पन्ना बागी बिट्टिल आम अल्मोस बीडिए नोट में यह दिर हागी नी लेक्शिस अफ्लाइब चैप्टर वन तो यह बविए अब फिनिश इट उसमें कोई प्रोब्लम ने होगा तर आया पूजा मैनम और अब तर आप तर आप यह बात करते है तर माजी ते फिर से दुबारा और कोई है जो नया आया बात करना चाहिए प्लीज रहेंग्स वरनाई हम लास्ट पॉल रखते है आज का इफ देस नोवन तुमिट आफ्टरून क्या अल है अरे विडू पूरे दिल तक आ रहे है अच्छा आज भी तुम्हारे कंस्ट्रेक्शन तो कुछ अली नहीं रहे है सुमित अच्छा आज तो बंद है आज तो दिल खोल के बात करेंगे तो बताओ भाई क्या हाल है कहां से हो क्या कर रहे हो कुछ तो घरबड है जो मुझे समझ में ने या मेरे को पूरा नॉर्थ एक्सपेक्टेड होता है अच्छा में एंडि एंडि इंगलिश गोत इक दम हैं तु टैलेंटेट इंसान में सायार बिकुज यार मल्ट इतनी ज्यादा लैंगविज एक इंसान जानता नहीं उतना स्मार्ट इंसान रहता है अध्यां अमेजिंग तो टॉपर की लिस्ट में पकल दो एक नाम अध्यवन दन है प्रिपेड यह वी ना बात है थांकि सो मच आइंड और आई होप कि हम लोग अभी और बहुत से रही बार कनेक्ट करेंगे क्लास में चर्चा ऐसी शुरू रहेगी जिए यह थे थिए रही थे थलुद केश्क अजिए जो प्राम टॉट वी टस्टाइज बीश्ट करना है आलो अलो त्रूनी और निट्ट आएं तक यह थी तलू निम्हाम यह थैलो गॉड़ बूटर प्रनूट किया हल है जुए हाई आते मैं भी मस्तु मेर्यकों तो सब लोग बोलता है कितने मस्तों क्या खाना वीरा बना रहे हैं साथ में अघ्ड की देंक सेटो क्तेख बूगी लड़की भी आज या विद्वेत हो कविना रहे होता हो अके ले कहा रहो शिट्टी सुनके लगा महारश्ट्रा महारश्ट्र से कहां से वां अरे लागए शिट्टी मोला तो यह तो मुंबई है बाई या अलो पराटा तो वाद कर रहे हैं अरे एक अदर्शी भी आज यार थोड़ा तो देख लिए करो लेकिन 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 पुल तोड़ो लेकिन टैक्स की क्लास में बैटना पता चला सोग है उदर खापी के कि GST वागी है अविया कि अच्छा लेकिन पढ़ना ऐसे नहीं की पता चला है का अब यह संदे को फंडे बना लिया कि तो कैसे चल रही कल की प्रिपरेशन अच्छा तो अपने यूटूब पर देखें अच्छा तो चलो मिस्क तो नहीं हुआ इड्लीस पढ़ाई मिस्क नहीं हुआ अमेजिंग अमेजिंग चलो सही है तो कल के लिए प्रिपेर हो जाना सलोनी कल मैं दे रहा हो ना चलेगा ओके हैव फण एंड हैपी मील्स तैंक यू थांक यू थांक यू गॉट बात आत कर रहा था लास्ट लेक्टेर दिल से थोड़ा जूड़ा हुआ था यार यूटूब पे मैं बसे एक चीज कहना चाहूंगा मैं आप हर एक व्यक्ति को जो यूटूब पे आज मुझे देख रहे हैं मैं आप लोगों से भी बात करना चाहता हूं और यह कैसे पॉसिबल होगा जब आप में क्लास में आएंगे कल की क्लास अगर यूटूब पे नहीं आती है तो आर यू रेडी तो मिस्टाट क्लास इफ नॉट देन आइव वंडर्फुल प्लान पर यू प्लान इस वेरी सिंपल गो टू समझ यह ना एकागरता.co.in यहां पर आतर कोर्स पर जाहिए अब यह देको रेट्स चेंज होते रहेंगे ओके आप यह मत गह देना कि सरफ वीडियो में जो हमको रेट्स मिल रहे है वही चाहिए जो भी जब भी जैसे भी आप यह क्लास देख रहे हो आपका वेब से देखिए आप चाहें इंटरमिजेत का ले रहे हो ऐगलाएशन का ले रहे हो या मट्वलay ऐचीतार का करना आसान हो बहुत सारे options हैं आप all courses में जाके see all courses कर सकते हो आप यहाँ देखो group 1 combo SMM अंचुल सर मैं और निशान सर है आपको group 2 combo both group चाहिए वो भी यहाँ पर available है यह रहा बोद group combo है ना अंचुल सर है मैं हूँ आदर्श सर यहाँ पर निशान सर है अभिशेक सर है और दर्शन सर है amazing faculties आपको यह faculties यह level of knowledge experience जोश पर मिलता है कि थोड़ा सर्च करके आईएगा यह आप ले सकते है अभी इसके 50% off चल रहा है लेकिन last date है कल उसके बाद 50% off नहीं आने वाला तो मैं प्लीज आपसे कह रहा हूँ individual course का अगर आप सोच रहे हो तो don't go for six months मैं तो बोलता हूँ 9 months लो exam तक लेकर जाओ यही है आज मेरा आप आपको message प्रिप्या करके मुझे आप class में कल मिलिए ना I really want to teach you and continue to teach you see intermediate law thank you so much for joining in god bless you all lots and lots of love मिलते है next class में paid class में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत साइडिंग आपस यादर जोशी बाए